नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Humanities Adda247 पर और मैं आपका इंग्लिश एजुकेटर आदित्य भैया आप सभी का दिल खोलकर स्वागत करता हूं। आज हम देखने वाले हैं चैप्टर जो कि आप वो लोग बोलते हो बहुत बोरिंग है, जिसका नाम है poets and pancakes, written by Ashok Mitran. आज देखेंगे कि आखिरकार ऐसा क्या है जो ये आपको परेशान कर देता है, जो आदित्य भैया के छोकरा छोकरी को परेशान कर रहा है। ऐसा चैप्टर अभी पैदा हुआ नहीं है और अगर ये परेशान कर रहा था तो आज से परेशान नहीं करेगा। मैं ज्यादा बोल नहीं पाऊंगा क्योंकि ये सेशन होने वाला है थोड़ा लंबा। मैं कोशिश करने वाला हूं कि एक ही सेशन में इस पूरे के पूरे चैप्टर को कर दूं खत्म, क्योंकि मैंने बोला है एक क्लास और चैप्टर खल्लास। क्या बोला है मैंने? एक क्लास और चैप्टर खल्लास। लेकिन तुम्हें अपना काम करना है। तुम्हारा काम क्या है? क्लास को दूर दूर तक फैला दो, जितने सारे दोस्त हैं तुम्हारे सबको उठा करके लेके आ जाओ कि कह दो भैया अगर तुमको कठिन लगता है तो कोई नहीं, आदित्य भैया शुरू कर चुके हैं चैप्टर और बस ये देख लिया तो लाइफ झींगा लाला है भाई, है ना। मेंटोस जिंदगी कब होती है? जब तुम आदित्य भैया की क्लास लेते हो रोज शाम सात बजे। कितने बजे? रोज शाम सात बजे, ठीक है ना। एक बार आपको कमेंट देख लेता हूं सिर्फ एक मिनट के लिए, and then I will be just teaching and doing nothing, ठीक है जी। चलो, नैन्सी चौहान कह रही जय हिंद भैया, जय हिंद। श्रुति झा, आदित्यम शरणं गच्छामि, धन्यवाद। वंशिका सैनी, ऑफिशियल तिवारी जी, नैन्सी चौहान, नीरज सिंह, और कौन है भाई साहब, रजनीश यादव, काव्या सिंह, आरुषि सिंह, जय हिंद and thank you for saying आदित्यम शरणं गच्छामि, धन्यवाद बहुत बहुत। लाइक कर देना और लाइव बढ़ाते रहना, ठीक है ना। चलो, official Tiwari ji, Arya Thakur, and there are so many यार आ ही रहे हैं खूब सारे। <coughs> चलो, आदित्यम शरणं गच्छामि, आदित्यम शरणं गच्छामि, आदित्यम शरणं गच्छामि, रम्मी राणा, साक्षी जैन, आतिफ सिद्दीकी। यार लड़कों तुम लोग अपने दोस्तों को बुला करके लेके आओ, अपन को अच्छा नहीं लगता यहाँ पर लड़कियों को मोनोपोली है। लड़कियों की क्या है? मोनोपोली। यहाँ पे इतनी सारी लड़कियां लेकिन लड़के इतने कम नहीं होना चाहिए बाबा। अपने दोस्तों को बुला करके लेके आओ। जैसे तुम क्रिकेट खेलने पहुंच जाते हो ना, किसी को ठोकना पीटना होता है तो पहुंच जाते हो, वैसे यहां पर भी लेके आओ। आर्यांश, आर्या ठाकुर, बहुत अच्छे, रजनीश यादव, अब दिख रहे हैं थोड़े लड़के। चलो शेयर कर देना क्लास को। Now we are going to start the session. और आप सभी जानते हो जब मैं किसी चैप्टर को शुरू करता हूं तो मैं पहले बोलता हूं कि सेशन को लाइक कर दो। <laughs> क्या बोलता हूं मैं? मैं बोलता हूं कि सबसे पहले आपको ध्यान जाना चाहिए किस चीज पर, सबसे पहले आपका ध्यान देना चाहिए उसके टाइटल पर कि भैया आखिरकार टाइटल क्या बोल रहा है। टाइटल बोल रहा है poets and pancakes. पोएट्स तो चलो पता है, पोएट आप किसको बोलते हो? कवियों को बोलते हो, जो लोग कविताएं लिखते हैं उनको आप पोएट बोल देते हो। लेकिन ये पैनकेक्स क्या बाबा? पैनकेक्स वो तो नहीं है जो बड़ा खाने में अच्छा लगता है। सबने डोरेमोन देखा है, डोरेमोन को क्या चीज बड़ी पसंद हुआ करती थी? डोरेमोन को पसंद हुआ करता था डोरा केक। तो क्या ये वही है क्या? नहीं, ये वो वाले पैनकेक्स नहीं है। पैनकेक्स वैसे बड़े महंगे आते हैं, घर में बिस्कुट खा लिया करो, उसमें जैम वैम लगा करके पैनकेक्स के चक्कर में जाओगे डेढ़ सौ रुपए का पड़ेगा, ठीक है ना। पैनकेक्स यहां पर एक ब्रांड नेम है। क्या बोलती पब्लिक? ब्रांड नेम है। अगर किसी ने किसकी मूवी देखी, अगर किसी ने अल्लू अर्जुन की मूवी देखी है, ब्रांड कुछ नहीं होता, ताकत होती है। तुमने मूवी देखी होगी ना, एक अभी आई थी यार, मेरे को नाम सरनाय नोदू ऐसा करके कुछ नाम था उसका। जब वो बोलता आम ब्रांड, तो कहता ब्रांड ब्रांड कुछ नहीं होता, ताकत होनी चाहिए, कलेजे उच्च।
पोएट्स यानी कवि, और पैनकेक से एक ब्रांड नेम है। किस चीज का ब्रांड नेम है बेटा? तो ये ब्रांड नेम है जो आपके ब्यूटीफाई प्रोडक्ट्स होते हैं ना, ब्यूटी आपको सुंदर बनाने के लिए, उन प्रोडक्ट्स का एक क्या था, ब्रांड नेम था। और ये इनको लिखा किसने? अशोक मित्रन ने। तो जैसे कि आपको यहां पर दिखाया जा रहा है पोएट्स बैठे हैं और पैनकेक, ये वाला पैनकेक नहीं है, पैनकेक दूसरा है। चलिए बढ़ते हैं अब आगे, जिसके लिए हम लोग यहां पर आकर के बैठ गए। तो बच्चे सबसे पहले जब मैं सेशन को पढ़ाऊंगा तो पहले जान लेते हैं ऑथर के बारे में, क्योंकि ऑथर के बारे में जानने से पता लगता है आखिरकार ये थे कौन। इनने इतना प्यारा सा चैप्टर लिख दिया, इतना बोरिंग सा चैप्टर लिख दिया, जैसा कि आप लोग कहते हो, हालांकि बोरिंग नहीं है, तो थे कौन ये? तो देखो पॉइंटर्स में मैंने बात की, अब किताब वाला छाप करके ले आएंगे तो मतलब क्या है, है ना, किताब में तो लिखा ही हुआ है। तो पॉइंटर में बात करेंगे। सबसे पहले नाम है भाई साहब का अशोका मित्रन, ऐसे दिखते हैं प्यारे से हमारे अशोका मित्रन जी, और इनका लाइफ स्पैन था 1931 टू 2017। इससे आपको मतलब नहीं है, कोई पेपर आपसे नहीं पूछ रहा, और अगर कोई पेपर सेटर आपसे पूछ रहा है तो वो पक्का अपनी बीवी से लड़के आया है, या तो उसके बच्चों ने उसको सुनाया या तो बीवी से लड़के आया। अदरवाइज ये क्वेश्चन कोई नहीं पूछता कि बताओ अशोका मित्रन कब पैदा हुए थे। ये भी कोई बात है भैया, इतना बड़ा चैप्टर लिख दिया किसी ने और तुम पूछ क्या रहे हो कि बताओ पैदा कब हुए थे। No need to learn, ठीक है ना। Excerpt from his book, important है ये कि किस किताब से लिया गया है, माई ईयर्स विद बॉस। और शेयर करने में बिल्कुल कोताही नहीं करनी है। जब तक मुझे यहां पर 50 बच्चे नहीं दिख जाते हैं ना, तब तक मेरा मुंह चलता रहता है, शेयर करो, ये करो, वो करो। और जहां मुझे 50 दिख जाते हैं फिर मैं चुप होकर के बिल्कुल पढ़ाता दिखता हूं। तो एक्सेप्ट, एक्सेप्ट का मतलब क्या होता है, अंश है। किस किताब का अंश है? My years with my boss, ठीक है ना। Books talk about the influence of movies on every aspect of life in India. हमारे देश में हो या किसी भी देश में हो, हम सभी बोलते हैं जो चलचित्र होता है, जो सिनेमा होता है, वो समाज का दर्पण होता है। यानी कि cinema is the mirror of the society. आप देख लो जो लड़के लड़कियां कपड़े पहन रहे हैं, जिस तरीके की हम लोग बातें करते हैं, क्या बोलती पांडे, क्या बोलती बंटा है, कहां से आ रहा है ये सब? ये सब सिनेमा से आ रहा है, कहीं रैप से आ रहा है ना। अभी चलो दीजी मैं मैनू अमरा दी कोई मां, इस तरीके के गाने कहां से आ रहे हैं? कहां से आप यही करना सीख गए, अपनी बातों में रखते हो, ये मेरी बात ऐसी हो, कहां से आ रहा है? ये सब रैप से आ रहा है। यानी कि आप जो चलचित्र देख रहे हो, जो आप यूट्यूब में देख रहे हो, वही आप बनते चले जा रहे हो। This is what यहां पर बोला जा रहा है कि भैया ये बता रही, ये किताब बताती है कि किस तरीके से इन्फ्लुएंस होता है, यानी कि प्रभाव होता है मूवीज का हमारे जीवन में। खास करके अगर हम भारत की बात करें तो हमारे जीवन के हर एक पार्ट पर मूवीज का, चलचित्रों का बहुत बड़ा योगदान होता है। अरे आदित्य भैया के सामने कोई बोल सकता है क्या? आदित्य भैया डाउन टू अर्थ भैया है, डाउन टू अर्थ भैया। देखो ये भी देखो वो कर रहा है, नहीं एलविश यादव के लिए किसी ने बोला था, अरे उनके लिए कोई कुछ बोल सकता है क्या? समझ रहा हूं मैं, हम भी देखते हैं बेटा रील्स थोड़ी बहुत। आगे the Gemini studio located in Chennai, ये याद रख लो भैया, कहां पर है जेमिनी स्टूडियो? चेन्नई में। अब जेमिनी स्टूडियो क्या है, you will get to know. Gemini studio was set up in 1940, 1940 में जेमिनी स्टूडियो सेटअप किया गया था। It was one of the most influential film producing organisation of India in the early days of Indian film making. अभी आप जानते हो किसको, धर्मा प्रोडक्शंस को जानते हो, आप आदित्य प्रोडक्शंस को जानते हो। उस समय सिर्फ एक प्रोडक्शन हुआ करता था, जेमिनी स्टूडियोज। अब कहीं ना कहीं से तो शुरुआत हुई होगी ना इन मूवीज की भी। एक मिनट देना मुझे, एक मिनट देना, तब तक लाइक करना सेशन को। मैं क्या बोल रहा हूं, तब तक लाइक करना सेशन को और एक मिनट देना मेरे को, है ना।
एक मिनट देना और सेशन को करना लाइक। तो the Gemini Studios located in Chennai was set up in 1940, 1940 में सेटअप हुआ था, ध्यान रखना। It was one of the most influential film producing organisation of India in the early days of Indian film making. Founder कौन थे? S S Vasan. Important question आपसे पूछा जाता है कि इसके फाउंडर कौन थे। आपके जो एमसीक्यूज वाले क्वेश्चंस होते हैं उसमें सटाक से पूछा जाएगा, who was the founder of Gemini Studios, आप बता दोगे एस एस वासन। आगे बढ़ते हैं। अब ये जो भाई साहब हैं हमारे, करते क्या थे? ये जो चचा हैं ये करते क्या थे? ये करते थे the duty of Ashoka Mitran in Gemini Studio was to cut out newspapers. ये पेपर काटते थे, पेपर कुतरा करते थे, पेपर क्या करते थे? काटते थे और उनकी क्लिपिंग्स लाते थे on a wide variety of subjects and store them in files. बहुत सारे सब्जेक्ट्स पर ये क्या करते थे? क्लिपिंग्स काटते थे। मान लो द हिंदू का पेपर उठा लिया, इंडियन एक्सप्रेस उठा लिया, या फिर अलग अलग पेपर उठाते थे और उसकी क्लिपिंग्स काटते थे। क्यों काटते थे? इनका काम ही यही था, इसीलिए इनके पास नॉलेज भी बहुत था। कोई बंदा जो दिन भर पेपर के बीच में घिरा हुआ है, उनकी क्लिपिंग्स काट रहा है, क्या उसकी नॉलेज कम होगी? उसकी नॉलेज धर्राटेदार होगी। कैसी होगी? धर्राटेदार होगी। Although he was performing an insignificant function, insignificant यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट काम नहीं कर रहे थे ये, ये जहां पर थे बहुत इंपॉर्टेंट काम नहीं कर रहे थे, फिर भी he was the most well informed of all the members of the Gemini family. Gemini Studio में जितने भी लोग थे उन सभी में सबसे ज्यादा जो मोस्ट इंफॉर्म्ड थे, जिनके पास नॉलेज की बिल्कुल भी कमी नहीं थी, वो बंदे कौन थे हमारे? अशोक मित्रन जी। क्या अशोक मित्रन के बारे में किसी को कोई समस्या परेशानी है? नहीं है। बच्चे बोल रहे फिफ्टी प्लस, वेरी गुड। ये सब आप लोगों की करामात है और ये आप ही करते हो और आप ही करते रहोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग चैप्टर पे कूद जाते हैं। हमने जान लिया अशोका मित्रन के बारे में कि भाई साहब एक एस एस वासन थे जिन्होंने जेमिनी स्टूडियो को खड़ा किया था, और जो सिनेमा है उसका हमारी लाइफ पर बहुत बड़ा रोल है। सिनेमा हमारे जीवन में बहुत कुछ रोल अदायगी करती है। और उसके बाद हमने क्या जाना, और हमने साथ ही साथ जाना कि वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स पर ये न्यूज़पेपर काटा करते थे और इसी तरीके से चिपकाते थे, ये इनका काम था। हालांकि जो अशोका मित्रन जी का काम था जेमिनी स्टूडियोज में बहुत इंपॉर्टेंट नहीं था, तब भी इनके पास नॉलेज बहुत ज्यादा था। और इन्होंने ये एक लिखी है जो कहानी, ये किस किताब से लिखी है? माई ईयर्स विद बॉस, इस किताब से इन्होंने छाप करके रख दी है, ठीक है ना। ये एक्सेप्ट कहां से आता है? चलो भैया जी, मैं बिजनौर में रेस में फर्स्ट आया हूं आपके आशीर्वाद से। भैया जी बेटा बहुत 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 शुभकामनाएं नीरज सिंह, ऐसे ही जिंदगी में फर्स्ट आते रहो, अलग अलग जितनी भी तुम्हारी प्रतियोगिताएं हैं, बहुत अच्छे शेयर करते रहेंगे और चैप्टर को करते हैं शुरू। <coughs> Pancake was the brand name of the makeup material that Gemini Studios brought in truckloads. Pancakes क्या था बाबा? Pancakes was the brand name, ये एक ब्रांड का नाम था। किसकी ब्रांड का नाम था? Of the makeup material that Gemini Studios bought in truckloads, जो जेमिनी स्टूडियो खरीदती थी। काहे के लिए भैया? ब्रांड नेम था, किस लिए खरीदती थी भैया? Of the makeup material. अब सीधी सी बात है, कहीं पर भैया खूब सारे आर्टिस्ट हैं, वो काम कर रहे हैं, तो उनको भैया पोता जाएगा ना, उनको रंगा जाएगा। तो एक कंपनी थी जिसका नाम क्या था भैया? पैनकेक्स, जिसका आते थे सारे के सारे क्या? मेकअप मटेरियल, और ये ट्रक लोड में आते थे, ट्रक में भर भर के आते था सामान, ठीक है।
Greta Garbo must have used it. अब ग्रेटा गैर्बो कौन है? ये महिला है हमारी ग्रेटा गैर्बो, ये स्वीडिश एक्ट्रेस हुआ करती थी। कहां की? स्वीडन की एक्ट्रेस हुआ करती थी ग्रेटा गैर्बो। तो ग्रेटा गैर्बो ने इसको यूज किया होगा, ये यहां पर हमारे ऑथर बोल रहे हैं। फिर बोल रहे हैं Miss Gohar must have used it. Miss Gohar प्रकट हो, मिस गौहर भी आ गई, मिस गौहर ने भी इसको यूज किया होगा, साथ ही साथ वैजयंती माला जी ने भी इसको यूज किया होगा। लेकिन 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 जो रति अग्निहोत्री है शायद इनको नहीं जानती होंगी। क्यों? क्योंकि सब टाइम पीरियड की बात है, किस टाइम पीरियड तक क्या चीजें यूज हुई इस पर यहां पर बात हो रही है। तो बोल रहे हैं ग्रेटा गैर्बो ने यूज किया होगा, वैजयंती माला ने यूज किया होगा, लेकिन रति अग्निहोत्री ने पैनकेक्स को यूज नहीं किया होगा। क्यों नहीं यूज किया होगा? क्योंकि उस समय पैनकेक्स का चलन नहीं रहा होगा। अब जैसे आज लैक्मे है तो क्या पता आज से दस साल बाद कोई नई कंपनी आ जाए फैकमे, उससे दस साल बाद कोई और कंपनी आ जाए। बहुत कम कंपनियां होती हैं जो साल दर साल बनी रहती है। अपने पापा से पूछो, वो भी कोको कोला को जानते थे, अपने को देख लो, तुम भी कोका कोला जानते हो, और शायद तुम्हारा होने वाला बच्चा भी कोका कोला को जानता होगा। तुमने भी पार्ले जी खाया, तुम्हारे पापा ने भी पार्ले जी खाया, और शायद तुम्हारा बच्चा भी पार्ले जी खाएगा। ये कुछ ऐसी कंपनीज हैं जो अपने आप को बना करके रखती हैं भैया, जड़ से अपने को हिलने नहीं देती हैं। लेकिन पैनकेक्स उतनी बड़ी कंपनी नहीं थी, इसलिए बाद में ग्रेटा गैर्बो जानती थी, वैजयंती माला जानती थी, लेकिन रति अग्निहोत्री शायद इसके बारे में नहीं जानती थी। कोई भी समस्या परेशानी आएगी तुरंत पूछ लेंगे। आंचल बोल रही भैया एक बार दोबारा बता दो प्लीज। बिल्कुल देख लो बेटा, पैनकेक्स ब्रांड नेम था, किस चीज का ब्रांड नेम था बेटा? मेकअप मटेरियल का, जो कि जेमिनी स्टूडियोज में आता था ट्रक में भर भर के। ग्रेटा गैर्बो ने यूज किया होगा, मिस गौहर ने यूज किया होगा, वैजयंती माला ने यूज किया होगा, लेकिन रति अग्निहोत्री ने यूज नहीं किया होगा, क्योंकि टाइम टाइम की बात है। आगे देखते हैं, may not have even heard of it. The makeup department of the Gemini Studios was in the upstairs of building that was believed to have been Robert Clive's stables. Stable का मतलब क्या होता है? स्टेबल का मतलब होता है अस्तबल। अस्तबल क्या होता है? अस्तबल वो होता है जहां पर घोड़े रखे जाते हैं, घोड़ों को चारा दिया जाता है, उसको हम बोलते हैं अस्तबल। सुनो मेरी बात प्यार से, बात मैं समझा रहा हूं। ये जो पूरा का पूरा क्या है, ये जो पूरा का पूरा जेमिनी स्टूडियो है, माना जाता है जो पहले रॉबर्ट क्लाइव थे उनके कहां पर, रॉबर्ट क्लाइव तुमने जरूर पढ़ा होगा हिस्ट्री की क्लास में भी छह से सात में पढ़ करके आ रहे हो तुम, तुमने रॉबर्ट क्लाइव का नाम सुना होगा। रॉबर्ट क्लाइव का अस्तबल माना जाता था जहां पर यह पूरा का पूरा सेटअप था। पहले अस्तबल था लेकिन आज वो जगह बदल गई थी। आगे बढ़ते हैं। A dozen other buildings in the city are said to have been his residence. Dozen का मतलब क्या होता है? डजन का मतलब होता है मेरे बाबा दर्जन। ऐसा माना जाता है दर्जन भर से ज्यादा बिल्डिंग्स थी in the city are said to have been his residence. Residence का मतलब उनका घर हुआ करता था, दर्जन भर से ज्यादा घर, ठीक है ना। For his brief life and an even briefer stay in Madras, Robert Clive seems to have done a lot of moving besides fighting some impossible battles in remote corners of India and marrying a maiden in Saint Mary's Church in front of Saint George in Madras. अब देखिए, ये है आपकी Saint Mary Church, Saint Mary Church, और ये कौन भाई साहब है? ये हैं आपके कौन बताओ, ये कौन भाई साहब हैं? ये हैं आपके रॉबर्ट क्लाइव। तो ये रॉबर्ट क्लाइव हैं। आइए देखते हैं। तो उन्होंने दर्जन भर से ज्यादा उनकी कहां पर है, दर्जन भर से ज्यादा उनकी क्या थी, उनकी प्रोसीडिंग्स थी। प्रोसीडिंग्स यानी कि उनकी जो रेसिडेंस थी दर्जन भर से ज्यादा थे वहां पर। For his brief life, brief life यानी कि उनकी छोटा जीवन था, बहुत ज्यादा सालों तक नहीं जिए। जरा शेयर करते रहो, पचपन में देख रहा हूं, ठीक है ना। किसका घर बेटा? इनका रॉबर्ट क्लाइव का घर हुआ करता था, ठीक है ना।
For his brief life and even briefer stay, बहुत कम समय तक रुके भी थे कहां पर, मद्रास में। रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया था, have done a lot of moving, इधर उधर बहुत घूमे थे। बिसाइड्स फाइटिंग, उन्होंने कुछ रिमोट एरियाज में जाकर के लड़ाइयां लड़ी थी। और क्या किया था उन्होंने, एक महिला से शादी की थी, अ यंग गर्ल और woman who has never been married. एक छोटी उम्र की जो महिला होती है, अगर उससे आप शादी कर लो जाकर के, तो आप क्या बोल रहे हो, मेडन किसको बोलते हैं, एक छोटी उम्र की महिला से इन्होंने शादी की थी, Mary Church in Fort Saint George Madras, ठीक है ना। यहां पर जाकर के इन्होंने शादी कर ली थी इनसे, ठीक है ना, किसी महिला से। ये सब इनके बारे में बताया गया। क्या क्या बताया गया आपको पता चला, सुनो मैं एक एक डिटेल बताऊंगा। आपको बताया गया कि ये जो रॉबर्ट क्लाइव हैं, इन्हीं का जो अस्तबल हुआ करता था, उनके अस्तबल में ये पूरा का पूरा जेमिनी स्टूडियो बना था। और फिर बताया मद्रास में और भी, अभी आपको पता था जेमिनी स्टूडियो कहां पर है, चेन्नई में है, और चेन्नई मद्रास में है, जाहिर सी बात है। तो मद्रास में बहुत कम समय तक रहे, हालांकि बहुत ज्यादा जिए भी नहीं, तो बहुत कम समय तक ये मद्रास में रहे। और उतने ही समय में इन्होंने एक लड़की से शादी की जो कि उम्र में बहुत कम थी। साथ ही साथ इन्होंने कुछ लड़ाइयां भी लड़ी जो कि जीत गए थे रिमोट एरियाज में जाकर के। बस इतना ही आपको जानना था। आगे बढ़ते हैं, चलो अगला बता रहा, the makeup room had the look of hair cutting salon. जो मेकअप रूम हुआ करता था उसका चेहरा वो दिखता किस तरीके का था, वो हेयर कटिंग सलोन की तरीके दिखा करता। जैसे हेयर कटिंग सलोन नहीं होते हैं बाल कटाने वाले, जहां पे खूब सारी लाइटें लगी होती हैं, शीशे लगे होते हैं, वही बता रहे हैं। जो मेकअप रूम हुआ करते थे जेमिनी स्टूडियो के, had a look of hair cutting salon, उनका देखने का कैसा होता था, वो देखने में लगते थे हेयर कटिंग सलून जैसे, with lights at all angles, जहां पर लाइट्स जो होती थी हर एंगल पे लगी हुई थी। देखो कितनी सारी लाइट्स हैं। Around half a dozen large mirrors, और लगभग आधा दर्जन बड़े बड़े मिरर लगे होते। समझ लो कितनी लाइट आती होगी इधर उधर से रिफ्लेक्ट होकर के। थोड़ी फिजिक्स पढ़ी है ना, लाइट क्या होती है, रिफ्लेक्ट होती है। अगर बहुत सारे क्या लगे हुए हैं वहां पर, बहुत सारे अगर आईने लगे हुए हैं तो लाइट रिफ्लेक्ट होती है। Angles around half a dozen large mirrors, they were all in, देखो incandescent lights, they were all incandescent light. Incandescent से क्या समझते हो बेटा, प्रोड्यूसिंग हीट ऑन बर्निंग, जो जलते हैं। तुम देखते हो ना पेटीज तुमने खाई है, दुकानों में तुम जाते हो पेटीज ले रहे हो, तो भैया पेटीज का जो बॉक्स होता है ना, उसमें क्या होता है, बल्ब लगा होता है, वो दस रुपया वाला बारह रुपया वाला है ना, सूर्या वाला बल्ब, तो वो बल्ब बहुत गर्मी देता है, तो उसी को यहां पर बोला जा रहा है। ऐसे बल्ब लगे होते थे, ऑल इनकैंडेसेंट, इनकैंडेसेंट यानी कि जो बहुत हीट प्रोड्यूस करते थे। So you can imagine the fiery misery, fiery यानी कि कितना ज्यादा उनको गर्मी झेलनी पड़ती होगी, किन लोगों को, those subjected to makeup. Misery यानी कि कितनी दयनीयता थी, कितने बेचारे परेशान रहते हैं, कितनी गर्मी है। अब मान लो यहीं पे खूब सारी लाइट्स लगा दो और हमको ऐसे पढ़ाना पड़े, कितनी गर्मी लगेगी हमको, मेरा पसीना टप टप गिरेगा, वो यहां पर बताने की कोशिश की जा रही है। The makeup department was first headed by Bengali, सबसे पहले मेकअप डिपार्टमेंट को किसने हेड किया, एक बंगाली ने। और बहुत ध्यान से सुनना, यहां से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाला है आपके पेपर में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सुनो मेरी बात। The makeup department was first headed by Bengali, सबसे पहले जो मेकअप डिपार्टमेंट था बंगाली ने हेड किया, यानी कि बंगाली उसका चीफ होता था मेकअप डिपार्टमेंट का। Who became too big for a studio that left, फिर उसका औहदा इतना बड़ा हो गया, इतना ज्यादा कमाने वमाने लगे, उसने छोड़ दिया ना, छोटा काम मैं नहीं कर रहा, मैं बड़ा आदमी, ऐसा करके छोड़ के चला गया, ठीक है ना। चलो He was succeeded by a Maharashtrian, और उसके बाद उसकी जगह कौन आया, एक महाराष्ट्रियन आया। सबसे पहले कौन था, एक बंगाली था, बंगाली की जगह महाराष्ट्रियन आया, महाराष्ट्रियन के बाद आया एक धारवाड़ कन्नडिगा, कन्नडिगा के बाद आया एक आंध्रा का बंदा, फिर उसके बाद मद्रास इंडियन क्रिश्चियन आया, उसके बाद एंग्लो बर्मीज आया कोई, और उसके बाद कुछ लोकल तमिल्स आए। इतने सारे लोग भारत की अलग अलग जगह से आ रहे हैं, यानी कि इंटीग्रेशन हो गया भारत में। उस समय भारत इतना ज्यादा जुड़ा हुआ नहीं था, लोग एक दूसरे को इतना सगा नहीं मानते थे, लेकिन इंटीग्रेशन देख रहे हो तुम, यहां पर उत्तर प्रदेश का बंदा काम कर रहा है, मध्य प्रदेश का बंदा काम कर रहा है, चेन्नई का बंदा काम कर रहा है, कन्नड़ है ना, कर्नाटक का बंदा आकर काम कर रहा है, तमिलनाडु का बंदा काम कर रहा है, यानी कि इंटीग्रेशन देखो, इतने सारे जगह के लोग यहां पर आकर के काम कर रहे हैं। All this shows that there was a great deal of national integration long before AIR. AIR बोले तो All India Radio, AIR and Doordarshan began broadcasting programs on national integration. देखो ऐसा लगता है कि यह दिखाता है, it shows that there was a great deal of national integration. पहले से ही नेशनल इंटीग्रेशन यानी कि देश को एकजुट करने का कहीं पर काम चल रहा था। ऑल इंडिया रेडियो से पहले और दूरदर्शन के आने से ही पहले वो जगह थी जेमिनी स्टूडियो। अगर किसी को कोई समस्या परेशानी नहीं है तो आगे बढ़ते रहेंगे और आदित्यम शरणम गच्छामि आना चाहिए। वीर सिंह बोल रहे हैं, क्रेजी एक्सवाईजेड, नैन्सी चौहान, आप लोगों का एक बार मैं कमेंट देख लेता हूं। जय मां भवानी, जय मां भवानी, आदित्यम शरणम गच्छामि, ठीक है, सब बढ़िया चल रहा है। बस यहां पर लाइक्स की संख्या मुझे थोड़ा कम दिख रही है, वो आप लोग मेंटेन कर लेंगे। यहां तक सभी को क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। This gang of nationally integrated makeup men could turn any decent looking person into a hideous crimson hued monster. अब यहां पर खतरनाक से शब्द आपके मुंह पे फेंके जाने, इसे बर्फ के गोले नहीं होते, मुंह पे मार दो तो लाल पड़ो, मम्मी बर्फ मार दी। भैया हैं, अगर भैया हैं तो डरना नहीं है, सारे शब्द समझ जाओगे। The gang of nationally integrated makeup men, ये जितने भी यहाँ के नेशनल इंटीग्रेटेड क्या बोला जा रहा है, मतलब कि पूरा का पूरा कई सारे लोगों ने काम किया, कभी तमिल व्यक्ति ने काम किया, कभी कन्नड़ के व्यक्ति ने काम किया, तो ये सभी के सभी मेकअप मैन क्या करते थे, could turn, किसी को भी बदल सकते थे, किसी भी डिसेंट लुकिंग अच्छे खासे आदमी को। मैं इतना अच्छा खासा दिख रहा हूं, जैसे ये तुम्हारी प्यारी सी दिख रही है तुम्हारी रानू मंडल, इनको एक ऐसा कर सकते थे इनटू अ हिडियस, हिडियस यानी कि अगली, हिडियस यानी कि अगली, क्रिम्सन यानी कि, क्रिम्सन यानी कि डीप रेड, क्रिम्सन यानी कि डीप रेड या फिर डार्क रेड, एकदम लाल लाल बना देते थे। ह्यूड मॉन्स्टर, ऐसा लगता था इतना पोतते थे ना किसी के चेहरे पे, भले वो सुंदर हो उसको एकदम बना देते थे भैया बंदरिया। जैसे यहां पर रानू मंडल प्यारी सी दिख रही है, यहां पर देखो कैसा बंदरिया बना दिया, एकदम लाल लाल पोत देते थे, एकदम उसको बना देते थे मेढक, <laughs> है ना, उसका चेहरा लाल पड़ जाता था, समझे। फिर से ये बात देख लो, the gang of nationally integrated makeup man could turn any decent looking person, किसी भी सुंदर मुंदर दिखने वाले आदमी को ये लोग हिडियस बिल्कुल अगली बना सकते थे, क्रिम्सन एकदम लाल कलर का बना देते थे जैसे वो मॉन्स्टर हो। With the help of truck loads of pancakes and a number of the locally made potions and lotions. किसकी मदद से ये लेकर के आते थे अपना पैनकेक, जो इनका भैया ब्रांड था, है ना, पैनकेक लेकर के आए, इनने घोला आया, छप छप मुंह पे मारा। इसे पेंटिंग देखिए कैसे पेंटिंग ऐसे ऐसे चलती है, उसी तरीके कुछ पोर्शंस बनाए, पोर्शन यानी कि अरे कुछ घोल बना लेते थे ये लोग, दो चार चीजों को मिलाकर वही मुंह पे छप छप मारते थे, अरे बाबा एकदम मुंह गंदा करके चले जाते, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं। <laughs> बच्चे बोल रहे हैं तेरी मेरी कहानी गाना गाया, बिल्कुल यही गाया है।
Those were the days of mainly indoor shooting. उस समय अक्सर क्या होती थी, इंडोर शूटिंग होती थी। आज के समय नहीं कि भैया पता चला यूएसए जा रहे हैं शूटिंग करने के लिए, आज मैं दिला दूं तेनू बुर्ज खलीफा, इसकी शूटिंग करने के लिए बुर्ज खलीफा तक चले जाते हैं लोग। लेकिन ये पहले घर पे ही बुर्ज खलीफा बना लेते थे, एक डंडा खड़ा कर लेते थे, उसके आगे गा लेते थे, आज मैं दिला दूं तेनू बुर्ज खलीफा। अब पहले भैया इतना पैसा नहीं था कि बाहर जाकर के हम लोग शूटिंग कर पाते, ठीक है ना। चलो आगे चलते हैं, बात समझ में आ रही है, बच्चे समझ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है फिर तो। And only 5% of the film was shot outdoors. केवल 5% मूवीज होती जो आउटडोर जाकर के शूट की जाती थी, बाकी सब इंडोर शूट होती थी। I suppose the sets and the studio lights needed the girls and boys to be made to look ugly in order to look presentable in the movie. ऐसा लगता था मानो ये जो लड़की और लड़कियां हैं ना, इनको जानबूझ करके अगली बनाया जाता था, है ना, कि भैया प्रेजेंटेबल दिखे। जैसे तुमने देखा है कभी कभी रामलीला जो होती गांव की, मैं किसी को बुरा या नीचा दिखाने के लिए नहीं बोल रहा हूं, लेकिन मैंने देखी है गांव की रामलीला में जो राम सीता और लक्ष्मण होते हैं इतना पोते जाते हैं भाई साहब, माते माते एकदम पुती हुई चली आ रही भाई, उसको थोड़ा सा भी पेंट करके भी काम चल सकता है ना, लेकिन इतना पोत दोगे कि फिर क्या ही बोलना। यहां तक समझ गए भैया, उनको प्रेजेंटेबल दिखाने के लिए भैया मूवी में अच्छे लगे इसलिए उनको इतना पोता पाती की जाती थी। आगे बढ़ जाते हैं बिना किसी समस्या के। आ स्ट्रिक्ट हायरार्की, हायरार्की क्या होता है बेटा? हायरार्की होती है जहां पर पहले ये लेवल, फिर बी लेवल, फिर सी लेवल। हायरार्की क्या होती है? मान लो मैं किसी कंपनी का मालिक हूं, ठीक है ना, मैं ए हूं, फिर ए के नीचे दो लोग काम कर रहे हैं, ठीक है ना, बी और सी, ठीक है ना, फिर इन दोनों के नीचे दो तीन लोग और काम कर रहे हैं, इसको बोलते हैं बेटा हम लोग हायरार्की। क्या बोलते हैं इसको? हम हायरार्की बोलते हैं कि लेवल वाइज चीजें चल रही हैं, है ना, एक साथ नहीं चल रही हैं। आगे देखते हैं। A strict hierarchy was maintained in the makeup department. एक हायरार्की चलती थी, कैसे सिद्ध होगा कि वहां पर लेवल वाइज चीजें चलती थी? A chief makeup man made the chief actors and actress ugly. <laughs> मजे की बात देखो, राइटर ने कितने मजे लिए हैं, एकदम फनी वे में लिखा है राइटर ने, है ना, अशोका मित्रा ने एकदम फनी फनी वे में लिखा है। द चीफ मेकअप मैन, जो चीफ मेकअप मैन होता था वो क्या करता था, चीफ एक्ट्रेस और चीफ एक्ट्रेसेस को क्या करता था, अगली करता था। जो चीफ एक्टर यानी कि सबसे मेन एक्टर और एक्ट्रेसेस होते थे उनको अगली करता था, उनको गंदा करता था, ठीक है ना। बच्चा बोल रहा है ये चैप्टर मुझे बहुत कंफ्यूजिंग लगता था, बट आपकी वजह से अब बहुत ही इजी लग रहा है। अरे और इजी लगेगा बाबा, आदित्य भैया है जिंदा पार्टी, फिर टेंशन नहीं है किसी बात की, ठीक है। ये जो चीफ मेकअप मैन था ये क्या करता था, चीफ एक्टर होते थे। मान लो चीफ क्या होगा, मान लो आज के समय की बात करें तो अगर किसी मूवी में कौन कौन काम कर रहा है, किसी मूवी में टाइगर श्रॉफ काम कर रहा है, अमिताभ बच्चन काम कर रहे हैं और शाहरुख खान काम कर रहे हैं, तो शाहरुख खान और अमिताभ बच्चन कोई चीफ वाला करेगा, फिर दूसरे नंबर वाला किसको करेगा, his senior assistant, second hero and heroine. अब ऐसे ही टाइगर श्रॉफ कोई सेकंड वाला नंबर वाला करेगा, the junior artist, the main comedian and so forth. इसी तरीके नीचे लेवल चलते रहते थे। और जो बहुत सारे प्लेयर्स होते, the players who played the crowd. अब जैसे किसी गाने में देख लो जो क्राउड का रोल करते हैं, खूब सारे पीछे आते हैं छम्मा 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 करने, या फिर कोई गाना है तो खूब सारे पीछे चले रहते हैं ना, उन सबको भी तो सुंदर बनाना होता है। इसको सुंदर बनाने का काम कौन करता था, players who played the crowd were the responsibility of the office boy. अब भैया इसका नाम तुमने एक बार सुन लिया, ध्यान रखना, इससे कई सारे क्वेश्चन आते हैं, बोर्ड्स में भी आते हैं, आपके स्कूल में भी आते हैं। स्कूल तो चलो कह दो रहने दो भैया, प्री बोर्ड्स का होगा ज्यादा से ज्यादा, लेकिन बोर्ड में पेपर इससे पूछा जाता है। ऑफिस बॉय का पूरा वाक्य सुनकर जाना, हिल मत जाना। सुनो, The players who played the crowd were the responsibility of the office boy. ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होते थे? ऑफिस बॉय की रिस्पॉन्सिबिलिटी होते थे। Even the makeup department of the Gemini studio had an office boy. Even अपने पास भी एक मेकअप बॉय हुआ करता था, ठीक है ना। On the days when there was a crowd shooting, you could see him mixing his paint in a giant vessel and slapping it on the crowd player. Slapping का मतलब क्या होता है? स्लैप का मतलब होता है थप्पड़ मारना। और जैसे आप देखो किस तरीके से पेंट किया था स्लैपिंग, तो ये क्या करता था ऑफिस बॉय? हमारे यहां भी ऑफिस बॉय था जेमिनी स्टूडियोज में, उसका काम क्या होता था, ठीक है ना। उसका काम यह होता था, उसका काम यह होता था कि भैया बाल्टी में लेकर के बड़ी सी बाल्टी में डालता था पैनकेक्स और भी पानी वानी मिलाता था, ऐसे झम झम मारता, सबको बैठाता लाइन से, चलो बैठ जाओ, और सबके मुंह पर सट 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 करता निकल जाता, सबको एकदम गधा पोतता हुआ निकल जाता था, ठीक है। यहां तक क्लियर है, बढ़ते हैं आगे। The idea was to close every pore of the surface of the face in the process of applying makeup. Idea ये होता था कि जो एक एक पोर है ना शरीर का, एक एक खाना है, जैसे मेरे देखो यहां पर बाल निकला हुआ है तो ये पोर है, पोर यानी कि शरीर में जो छोटे छोटे छेद होते हैं उनको पोर बोलते हैं, तो एक एक पोर भर जाना चाहिए, है ना, उनका जो सरफेस है ना शरीर का, एक एक पोर एकदम भर जाना चाहिए। He wasn't exactly a boy, वो कोई लड़का नहीं था। अब जैसे आपको मैं बोल रहा हूं कि he was क्या, वो क्या था, अगर मैं तुमसे बोल रहा हूं कि वो कौन था, अगर मैं तुमसे बोल रहा हूं कि वो ऑफिस बॉय था, इसका मतलब ये नहीं कि कोई लड़का था। असर में he was in early forties, वो अपना चालीस वाले साल के आसपास था। Having entered the studios years ago, जो सालों पहले स्टूडियोज में आ चुका था। In the hope of becoming a star, वो चाहता था कि वो एक स्टार बने, शाहरुख खान बने, नाम तो सुना ही होगा, इतनी गंदी एक्टिंग करता होगा जैसे हमने अभी की, तभी वो केवल <laughs> पुताई का काम कर रहा था, ठीक है ना। A top screen writer, director और lyrics writer, he was a bit of poet. अब देखो इसके बारे में जानो ही चाहता क्या था, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि आखिरकार जो ऑफिस बॉय था वो चाहता क्या था बनना। तो सबसे पहले वो चाहता था कि यार कुछ नहीं बनेंगे, देखो वो सोचता था कि स्टार बनेंगे ना, मूवी स्टार बनेंगे, मूवी स्टार नहीं बने तो स्क्रीन राइटर बन जाएंगे, स्क्रीन राइटर नहीं बने तो डायरेक्टर बन जाएंगे, और कुछ ना बन पाए बब्बा तो लिरिक्स राइटर तो बन ही जाएंगे, लेकिन बने क्या, बन गए आकर के पुताई वाले। क्या बन गए आकर के पुताई वाले, ठीक है ना। चलो आर्या ठाकुर कह रहा है हैशटैग आदित्य भैया की आर्मी आ गई। हाँ भाई साहब, आदित्य भैया की आर्मी इंस्टाग्राम, ठीक है, हम भी देख रहे हैं आजकल। <coughs> In those days I worked in a cubicle. उस समय मैं क्यूबिकल में काम किया करता था, है ना, छोटा सा प्लेस होता है जहां पर भैया तीनों तरफ से घिरा रहता है, कमरा होता है छोटा सा। तो उस समय जो अपने भाई साहब हुआ करते थे, आई यहां पर कौन है, आई यहां पर है हमारे अशोका मित्रन जी। अशोका मित्रन जी बोल रहे हैं उन जमानों में मैं क्यूबिकल में काम किया करता था। Two whole sides of which were French windows, जिसके दोनों तरफ कैसी थी, फ्रेंच विंडोज हुआ करती थी, यानी कि शीशे वाली विंडोज हुआ करती थी। I didn't know at that time they were called French windows. मैं उस समय नहीं जानता था कि इस टाइप की विंडोज को फ्रेंच विंडोज कहते हैं। Seeing me sitting at my desk tearing up newspaper day in and day out. अब ये day in and day out आप अपने पेपर में यूज कर सकते हो, कहीं पर अगर आपको दिखाना है कि मैं बड़ी अच्छी इंग्लिश बोल लेता हूं वहां पर भी यूज कर सकते हो। Day in and day out का मतलब है सारा दिन। अब मम्मी ने बोला सारा दिन खेलता रहता है ये लड़का, सारा दिन पबजी में लगा रहता है, सारा दिन लड़कियों से बातें करता रहता है। यानी कि मम्मी कह रही है this boy day in and day out करेंगे what mamma don't want. अब कहते ये अंग्रेजी का मास्टर ऐसी अंग्रेजी क्यों बोल रहा है, क्योंकि तुम हंसोगे यार, अंग्रेजी का मास्टर अंग्रेजी तो बोल ही देगा, लेकिन हिंदी बोलेगा तो लगेगा हाँ मजा चलना चाहिए, क्योंकि भैया चैप्टर है थोड़ा भारी, और भारी चैप्टर में भी अगर हम तुमको एकदम सीरियसली पढ़ाएंगे तो मजा नहीं आएगा, ठीक है ना। चलो आगे आ जाओ। French window seeing me sitting at the desk tearing up newspapers day in and day out, यानी पूरा दिन लोग हमको क्या देखते थे, मैं पन्ने फाड़ा करता था और चिपकाया करता था, पन्ने फाड़ा करता था, चिपकाया करता था। तो most of the people thought I was doing next to nothing, लोगों को लगता था मैं कोई ढंग का काम नहीं कर रहा हूं, फालतू का टाइम वेस्ट कर रहा हूं। It was likely, it is likely that the boss thought likewise too, और ऐसा लगता था जैसे बॉस भी यही सोचते होंगे कि यार ये कुछ काम नहीं करता, फालतू में टाइम वेस्ट करता रहता है। So anyone who felt I should be given some occupation would barge into my cubicle and deliver an extended lecture. और जिसको भी मन करता था कि यार इसने काम नहीं कर रहा है ना ढंग से, तो बार्ज इनटू यानी घुस जाता था इनके क्यूबिकल में जहां पर ये अपना काम करते थे, और आकर के इनको क्या देता, एक्सटेंडेड यानी कि बहुत लंबा चौड़ा लेक्चर दे जाया करता था कोई भी आकर के, तुम काम नहीं कर रहे हो अच्छे से, पता नहीं क्या क्या करते हो, पूरा दिन बैठे रहते हो, पन्ना फाड़ा करते हो, ये करते हो, वो करते हो, तो ऐसे कोई भी आकर के इनको ज्ञान पिला जाया करता था, ज्ञान दे दिया करता, ठीक है ना। चलो बच्चा बोला 90% डाटा चला गया, बेटा 90% डाटा चला गया ना, तुम जाओ उससे पहले तुम्हारे इसे 10 आ जाने चाहिए, ठीक है ना। वैसे तुम्हारे ऐसा कोई नहीं आ रहा, सच बता रहे हैं, तो तुम्हारे दोस्त आ जाने चाहिए 10, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, कोई समस्या परेशानी होगी तो पूछते रहेंगे, नहीं है, बहुत अच्छे, आ जाओ आगे आओ। The boy in the makeup department had decided I should be enlightened on how great literary talent was being follow, uh, allowed to go waste in a department fit only for barbers and perverts. अब देखो यहां पर इतना ज्यादा खींच तान के लिखा गया है ना कि नॉर्मल बच्चा कहेगा क्यों किया है, राइटर को पता है मजे लेने थे। राइटर ने सिर्फ इन लोगों के मजे नहीं लिए हैं, जो उनका डायरेक्टर है या फिर जो एस एस वासन है, सबके मजे लिए हैं, उसने तुम्हारे हमारे मजे भी लिए, जो पढ़ने वाला है उसके भी मजे ले रहे हैं। देखो कैसे मजे ले रहे हैं। The boy, ये जो बॉय था, कौन बॉय भैया, ये जो 40 साल का बंदा है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिसको हम लोग बोल रहे हैं ऑफिस बॉय। ध्यान से सुनना वरना निकल जाएगा दिमाग से, फिर कहोगे भैया आपने बताया नहीं बॉय। अब ये ना कहना बॉय की स्पेलिंग गलत है, आजकल भैया व्हाट्सएप पे यही वाली बॉय की स्पेलिंग चल रही है, इसलिए हम वही लिख रहे हैं, ठीक है ना। The boy in the makeup department, जो मेकअप डिपार्टमेंट में बॉय हुआ करता था, या फिर कर दें वरना तुम लोग कल को स्क्रीनशॉट खींचोगे और कहोगे देखो भैया को इतना भी नहीं आता था, अंग्रेजी पढ़ाने चले थे। The boy in the makeup department had decided, उसने क्या सोचा, I should, आई यहां पर कौन है, आई यहां पर है राइटर यानी कि अशोका मित्रन। उसने ये सोचा कि यार मैं क्या बताऊं मुझे, उसने ये सोचा कि मुझे एनलाइटन किया जाए, यानी कि मुझे ये बताया जाए, किसे, अशोक मित्रन जी को ये बताया जाए कि कितना लिटरेरी टैलेंट, यानी कितना पोएटिक, कितना उसको पोएट्री आती, कितना ज्यादा वो जानकार है, कितना उसको नॉलेज है लिटरेचर का, was being allowed to go waste in a department fit only for barbers and perverts. एक ऐसे डिपार्टमेंट में जो कि सिर्फ बार्बर्स यानी कि बाल काटने वालों और परवर्ट्स, परवर्ट्स कौन होते हैं, जो किसी काम के नहीं होते, फालतू के लोगों के लिए बना हो। वो क्या बताना चाह रहा है, हमारे अशोका मित्रन जी बता रहे हैं कि एक बार उसके मूड में आया कि यार हमें पता होना चाहिए, मैं यहां पर अशोका मित्रन हूं, इस समय तुम्हारे सामने आदित्य भैया नहीं अशोका मित्रन खड़े हैं। तो पता है क्या हुआ, अशोका मित्रन बोल रहे हैं, पता है एक दिन उसके दिमाग में आया, ऑफिस बॉय के दिमाग में, कि वो मुझे एनलाइटन करे, मुझे इस बात से, मुझ मुझे इस बात से जानकार जानकारी दिलवाए कि कितना ज्यादा लिटरेरी जो उसके अंदर टैलेंट है, कितना ज्यादा उसको पोएम बनानी आती है, कितना ज्यादा उसको लिखना आता है, कितना कुछ वो कर सकता है, ये सब वेस्ट हो रहा है, वो भी किसी फालतू के डिपार्टमेंट में, बल्कि उसको कुछ बड़ा किया जाना, बड़ा करना चाहिए था, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। Soon I was praying for crowd shooting all the time. अब देखो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो अशोका मित्रन है वो क्यों प्रे किया करते थे कि क्राउड शूटिंग हो।
आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम्स में, बोर्ड एग्जाम्स में, कि बताइए सून आई वाज प्रेइंग, बहुत जल्दी मैं प्रे करता था कि क्राउड शूटिंग शुरू हो जाए इन द स्टूडियो, कि भैया क्राउड शूटिंग हो। ऐसा क्यों सोचते थे? क्योंकि nothing short of it could save me from his epics, क्योंकि वो जो बड़ी बड़ी बातें बताता, एपिक्स का मतलब क्या, वो जो बड़ी बड़ी अपनी बताता ना, डींगे हाँकता था, मैं ये, मैं वो, मैं ही अंबानी, मैं ही ये, ठीक है ना, मैंने बुर्ज खलीफा खरीद लिया, मैंने जाकर के चांद पे अपने दस घर बना दिए, मैंने अंबानी को खरीद रखा, इस तरीके की बड़ी बड़ी बातें मारता होगा ये ऑफिस बॉय। तो क्या बोल रहे थे कि यार मैं हमेशा विश करता था भगवान हे अल्लाह ताला बस इतना कर दे मेरे अल्लाह ताला कि पूरा दिन यहां पर क्राउड शूटिंग चले। क्राउड शूटिंग चलेगी तो इसका काम रहेगा जाकर के पुताई करने का, वरना ये मेरा खोपड़ी खाएगा। तो इसलिए वो चाहते थे कि क्राउड शूटिंग चलती रहे। सभी को क्लियर है? सभी को क्लियर है। भैया मैराथन कराइए जैसे इलेवेंथ का किए थे और इस बार ट्वेल्थ, बेटा सबका मैराथन कराएंगे, धुर्राड़े काट देंगे मिल करके, ठीक है ना। तुम लोग बस शेयर करते रहो क्लास को, जहां पर मैं अट्ठावन देख रहा हूं वहां पर बढ़ते रहना चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं। इन ऑल इंस्टेंसेस, यहां तक समझ में आ गया ना, किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए I think, ठीक है ना। In all instances of frustration you will always find the anger directed towards a single person openly और covertly covertly and this man of the makeup department was convinced that all his woes, ignominy, ignominy and neglect were due to Kothamangalam Subbu. अब ये देखो, ये एक लाइन है, अब रुक जाओ, हिल मत जाना वरना ये लाइन चली जाएगी। ये लाइन भी समझ गए ना तो तुम्हारे बेटा तीन नंबर पक्के हो जाएंगे तुम्हारे बोर्ड्स एग्जाम में। मैं लिख करके दे रहा हूं, मजाक नहीं कर रहा, तुम्हारे तीन नंबर पक्के हो जाएंगे बोर्ड्स एग्जाम में, क्योंकि इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से आता है कि भैया ये जो बंदा था, कौन बंदा था, ये जो ऑफिस बॉय था चालीस साल के आसपास का, अब ये इतना फ्रस्ट्रेटेड था, इसको लगता था मेरे पास इतना लिटरेरी टैलेंट है, इतना बड़ा मैं हीरो बन सकता था, स्क्रीन राइटर बन सकता था, मैं लिरिसिस्ट बन सकता था, मैं पोएम गा सकता था, मैं कुछ भी कर सकता था, तो इसका गुस्सा होता। अब देखो तुम अपने जीवन में जब कुछ नहीं कर पाते हो ना तो तुम किसी एक आदमी को कोसना शुरू करते हो, यार पता है भैया दारू पीते हुए है ना, इसे खनकाओगे तुम बोतल अपने दोस्त के साथ, पता है भाई पूरी गलती मेरे बाप की है, पता है उसने मुझको दिल्ली नहीं जाने दिया, वरना मैं आज पता है इस देश का अंबानी होता, मेरे बाप ने मुझे दिल्ली नहीं जाने दिया। बहुत सारे दोस्त हैं, कभी-कभी जब <clears throat> मूड खराब होता है उनका, कहीं अपने पापा को गरियाएंगे, कहीं अपनी गर्लफ्रेंड को सुनाएंगे, खुद को कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन क्या, तो इसी तरीके होता है जब आप कहीं असफल होते हो ना तो आप किसी को उंगली करते हो कि यार उसने पता है ऐसा किया, उसने ये खराब किया, उसने वो खराब किया। उसी तरीके से ये जो हमारा बंदा है ना, क्या बोल रहा है, इन ऑल इंस्टेंसेस, हर एक सिचुएशन में जो आपकी फ्रस्ट्रेशन होती है, नॉर्मल बात बोली जा रही, सुनो, जो इंसान की फ्रस्ट्रेशन होती है, जो इंसान का गुस्सा होता है किसी एक चीज को लेकर के, कोवर्टली का मतलब क्या है, कोवर्ट ऑपरेशन सुना है ना कि भैया इंडिया ने जाकर के दम गिरा दिया, कहां पर, उरी अटैक किया था, कोवर्ट ऑपरेशन, कोवर्ट यानी कि छुपा हुआ ऑपरेशन, पता भी नहीं चला, जाकर के गुम्मा चला दिया, ठीक है ना। पर्सन ओपनली और कावर्डली, कोवर्टली का मतलब है भैया कोवर्ट ऑपरेशन छुपा हुआ, आप या तो सामने से बोलोगे यार तुम्हारी वजह से सब हो रहा है, या फिर अपने मन में रखोगे यार सारी की सारी जो दिक्कतें हैं मेरी जिंदगी की इस आदमी के चक्कर में है। This man of the makeup department, और ये जो मेकअप डिपार्टमेंट का आदमी है ना, जिसको मैं कौन बोल रहा हूं, जिसको मैं बोल रहा हूं अपना कौन, ऑफिस बॉय, इसका पूरा का पूरा गुस्सा, इसके जो दुख थे, इसकी जो इग्नोमिटी थी, जो इसकी चिढ़ थी, ये सारी की सारी जो ये निग्लेक्ट था इसके लिए, सबका सब किसके लिए था, कोठा मंगलम सुब्बू। जेमिनी स्टूडियोज में एक और व्यक्ति है जो काम करता है जिसका नाम है कोठा मंगलम सुब्बू।
इसका पूरा का पूरा गुस्सा, इसका पूरा का पूरा डेडिकेशन किस आदमी की तरफ घुसा हुआ है? ये बंदा है हमारा कोठा मंगलम सुब्बू। यानी कि इस आदमी से चिढ़ता है। किससे चिढ़ता है ये? कोठा मंगलम सुब्बू से चिढ़ता है। किस किस लिए चिढ़ता है? इसको लगता है कि जितनी भी मेरी समस्याएं हैं जो मैंने अपने जीवन में नहीं पा पाया, ये यहां मैं आया था एक राइटर बनने, एक ये बनने, वो बनने, मैं सिर्फ इस आदमी के कारण नहीं बन पाया। और वो एक आदमी कौन था? कोठा मंगलम सुब्बू। फिर से समझाऊंगा मैं, जब तक तुम्हें समझा नहीं दूंगा अच्छे से तब तक नहीं हिलूंगा। फिर से सुनो मेरी बात। इन ऑल इंस्टेंसेस, सभी के सभी सिचुएशंस में जो आदमी का फ्रस्ट्रेशन होता है, you will always find the anger. आप हमेशा देखोगे कि जो आपका गुस्सा है ना टुवर्ड्स अ सिंगल पर्सन, वो किसी एक आदमी की तरफ डायरेक्ट हो जाता है ओपनली, या तो खुले तौर पर। अब पता चला छोटा भाई उससे गुस्सा, तुम पता है बहुत बड़े मक्कार हो, पापा से तो नहीं बोल पाओगे ना मुंह पे, पापा आपकी वजह से जिंदगी खराब है मेरी, पापा से मनी में बोलोगे, मुंह पे नहीं बोल पाओगे, वरना पापा कचर देंगे तुमको। तो सिंगल पर्सन ओपनली, या तो खुले तौर पर तुम उसको जाके कुछ बोल दोगे, या फिर कोवर्टली, या फिर छुपे तौर पर। एंड this man, और इस व्यक्ति के लिए जो मेकअप डिपार्टमेंट में काम करता था, यानी कि जो ऑफिस बॉय था, उसके लिए कौन था ये बंदा? इसके लिए ये बंदा था कोठा मंगलम सुब्बू, जिसे ये अपने सारे के सारे दुखों का, सारी की सारी समस्याओं का कारण मानता था। मैंने दो बार समझा दिया, किसी को कोई समस्या परेशानी है तो एक बार हैंड रेस करेंगे और बोलेंगे भैया समझ में नहीं आया, और अगर आ गया है तो धुर्राड़े काट देंगे, ठीक है ना। चलो आ गया ना, कोई समस्या परेशानी नहीं है ना, बढ़ते हैं आगे। यहां पर यह बताया जा रहा है जो ये बंदा है ना ऑफिस बॉय, इसकी फ्रस्ट्रेशन, इसकी सारा का सारा गुस्सा, वू यानी कि गुस्सा, यहां पर बताया वू यानी गुस्सा, इग्नोमिटी यानी कि डिसऑनर, जो इसको इज्जत नहीं मिली यहां पर, ये सारा का सारा किसको बताता है? ये सारा इसी कारण है। किसके कारण? ये जो बंदा है ना यहां पर काम करने वाला कोठा मंगलम सुब्बू, उसके कारण। कोठा मंगलम सुब्बू कौन है? कोठा मंगलम सुब्बू मैंने बताया था हायरार्की है, सबसे पहले ए यानी कि एस एस वासन, ये पूरा का पूरा जो जेमिनी स्टूडियो कौन चला रहा है? S S Vasan. S S Vasan के बाद कौन आता है? एस एस वासन के बाद जो व्यक्ति आता है वही है कोठा मंगलम सुब्बू। वही कौन है? कोठा मंगलम सुब्बू। ये दो नाम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। एक तो ये कोठा मंगलम सुब्बू सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है, इससे बड़े क्वेश्चंस आते हैं जो आपके लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं, इससे निकल करके आते हैं कोठा मंगलम सुब्बू से, कि कोठा मंगलम सुब्बू के बारे में दुनिया क्या सोचती थी, उसकी क्या क्या अच्छाइयां थी, क्या क्या बुराइयां थी। क्या हम लोग आगे बढ़ सकते हैं? आप सभी को सब कुछ क्लियर है ना? बच्चे बोल रहे हैं कृति कुमारी आदित्यम शरणम गच्छामि, बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, मैं देख लेता हूं, ठीक है ना। श्रुति झा, नो समस्या नो परेशानी भैया, ठीक है। आदित्यम शरणम गच्छामि, कृति कुमारी बहुत बहुत धन्यवाद। सुरभि बंदोला बुंदेला कहनी क्लियर है। ऑफिशियल तिवारी जी बोल रहे हैं आदित्यम शरणम गच्छामि, धन्यवाद बेटा। चलो बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग इतना सारा मुझे सपोर्ट कर रहे हो और बोल रहे हो आदित्यम शरणम गच्छामि, अच्छा लगता है जब मैं सुनता हूं, ठीक है ना भैया। लाइक देखो अब, हाँ लाइक वाइक बढ़िया बेटा, बढ़िया बेटा। आर्यांश गुप्ता, ऑफिशियल तिवारी जी, कृति कुमारी और कौन है? अक्षिता राज, यस भैया, चलो क्लियर है। अमन अहमद, वूज का मतलब पूछ रहे बेटा, अमन अहमद वूज का मतलब है ट्रबल्स, वूज का मतलब है दुख, दर्द, परेशानी, उसको हम वूज बोलेंगे। लाइक करते चलेंगे सेशन को, बढ़ते हैं आगे। चलो अब यहां पर है सुब्बू वाज द नंबर टू। अब यहां पर बता रहे हैं ये कोठा मंगलम सुब्बू कौन था? Kothamangalam Subbu was the number two at Gemini Studios. Gemini Studios में नंबर टू पर कौन आता था? कोठा मंगलम सुब्बू आते थे। He couldn't have had a more encouraging opening in films than our grown up makeup boy had, है ना। हालांकि क्या बोल रहे हैं, he couldn't have had a more encouraging opening in films than our grown up makeup boy had. बोल रहे हैं कि भैया ऐसा नहीं है कि वही केवल टैलेंटेड थे, कोठा मंगलम सुब्बू अगर टैलेंटेड थे तो ये बंदा भी टैलेंटेड था जिसको यहां पर मेकअप बॉय बोला गया है। ऑन the contrary, contrary यानी कि इसके इतर, he must have had to face more uncertain And difficult times for when he began his career there were no firmly established firm producing companies और स्टूडियोज। अब यहां पर बताई जा रही है भैया, बड़ाई की जा रही है। अब देखो यहां पर एक बंदा है ए और यहां पर एक बंदा है बी। ए के जो पापा है भैया महीने का अस्सी हजार कमा लेते हैं और बी के जो पापा है महीने का आठ हजार कमा लेते हैं। और अगर ए और बी का टैलेंट बराबर है तो आप बोलोगे कि बी ने ज्यादा मेहनत की। क्यों? ए के पापा अस्सी हजार कमा रहे थे, घर पे अच्छी खासी लाइट होगी, गद्दा होगा, कुर्सी टेबल होगा, लाइट जाती होगी तो इन्वर्टर से लाइट आ जाती होगी। लेकिन ये जो आठ हजार कमाने वाले पापा है ना, शायद इसने बहुत सारी समस्याएं देखी हो, मोमबत्ती में पढ़ा हो, घर से बाहर काम करने भी गया हो, तब भी इसने मेहनत की। तो इस स्थिति में क्या बोला जा रहा है, जो कोठा मंगलम सुब्बू ये दूसरे वाले, जब कोठा मंगलम सुब्बू ने अपना करियर शुरू किया, देखो यहां पर पढ़ो, फेस मोर अनसर्टेन, है ना। जब कोठा मंगलम सुब्बू ने अपना करियर शुरू किया होगा तब बहुत सारी समस्याएं रही होंगी, है ना। क्या समस्याएं रही होंगी भैया? उस समय करियर जब उन्होंने शुरू किया था उस समय ज्यादा फर्मली एस्टेब्लिश, बहुत एस्टेब्लिश्ड स्टूडियोज नहीं हुआ करते थे कि आप एकदम घुस जाओ और आपको इज्जत मिलना शुरू हो जाए। आपको बहुत संघर्ष करना पड़ा होगा, यह बताने की कोशिश की जा रही है। आर्या ठाकुर is saying Aditya भैया is the world's best English teacher. बहुत बहुत धन्यवाद यार, लेकिन बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं जो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, मैं तिनका मात्र भी नहीं हूं, तो बस तुमने इतना बोल दिया, हमने सुन लिया, लेकिन मैं तिनका मात्र भी नहीं हूं। बस इतना है कि हाँ तुम्हारा इतना भला कर देंगे कि तुम टॉपर निकलोगे, इन्हीं में से कोई अर्जुन निकलेगा। अर्जुन समझते हो ना, मैं रोज बोलता हूं अपनी क्लास में, मेरा उद्देश्य है कि मैं अर्जुन निकालूं। जिस दिन मेरा एक अर्जुन निकल जाएगा ना, उस दिन से मैं द्रोणाचार्य बन जाऊंगा। क्योंकि भैया जब गुरुओं की बात आती है, द्रोणाचार्य को सबसे पहले बोला जाता है, महानतम गुरु द्रोणाचार्य। तो भैया जिस दिन एक अर्जुन बन गया, जिस दिन एक ने टॉप अप कर दिया जाकर के, पताका फहरा दी, देश में कुछ बड़े परिवर्तन ला दिया, I S P C S बन के, कुछ भी करके, देश में की सेना में जाके डॉक्टर बन के, इंजीनियर बन के, साइंटिस्ट बन के, आदित्य भैया का जीवन सफल हो जाएगा। ठीक है ना, चलो बढ़ते हैं आगे। साक्षी बोल रही हैं आदित्य शरण गोस्वामी, धन्यवाद बेटा। दामनी अवार्ड, नमस्ते बेटा। आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, आगे बोल रहे हैं even in the matter of education, education बोले एजुकेशन, दोनों चीजें सही है। एजुकेशन कौन बोलते हैं? जो अमेरिकन एक्सेंट वाले हैं वो बोलते हैं एजुकेशन, और जो एजुकेशन बोलते हैं वो है भैया हमारे ब्रिटिश एक्सेंट वाले, यानी कि यूके एक्सेंट वाले। क्लियर है सभी को? Even in the matter of education, especially formal education, Subbu couldn't have had an appreciable lead over our boy. Appreciable lead का मतलब है, अगर आप यहां पर बात कर रहे हो ऑफिस बॉय की, अगर आप यहां पर बात कर रहे हो ऑफिस बॉय की और दूसरी तरफ आप बात कर रहे हो कोठा मंगलम सुब्बू की, किसकी? कोठा मंगलम सुब्बू की, तो भैया इन दोनों की जो पढ़ाई है, इन दोनों की जो क्या है फॉर्मल एजुकेशन है, जो डिग्रीज है वो लगभग लगभग बराबर हैं। भले ऑफिस बॉय यहां एक छोटा सा काम करता है और ये जो कोठा मंगलम सुब्बू है यहां के सेकंड लीड है, लेकिन तब भी इन दोनों की जो ऑफिशियल पावर है यानी कि फॉर्मल एजुकेशन है लगभग समान है, कोई ज्यादा कम नहीं है। आगे देखते हैं। Subbu couldn't have had an appreciable lead over our boy, but my virtue of being born a Brahmin, but by virtue, virtue का मतलब भैया ये जो वरदान सा पा गई किस चीज का, by being born a Brahmin, a virtue indeed, he must have had exposure to more affluent situations and people. अब यहां पर आपको यह भी बता रहे हैं कि कैसे जाति प्रथा चीजों जीवन में इफेक्ट डालती है। जाति प्रथा ही तो है जो इफेक्ट डाल रही है आपके जीवन में। देखो कैसे बताया जा रहा है। Even the matter of education, भले एजुकेशन में ऑफिस बॉय और कोठा मंगलम सुब्बू बराबर हैं, लेकिन जो कोठा मंगलम सुब्बू वो ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए हैं, और हम सभी जानते हैं जिस समय की हम लोग बात कर रहे हैं उस समय जो ब्राह्मण हुआ करते थे लीडिंग होते थे, है ना, हमारी सोसाइटी में लीड कर रहे होते थे, ठीक है ना, बात समझो, हमारी सोसाइटी में लीड कर रहे, बाई वर्चू यानी कि उसकी किस्मत अच्छी थी, उसका ऐसा भाग्य था कि वो क्या हुआ, ब्राह्मण परिवार में पैदा हुआ, जिसके कारण उसको अच्छा एक्सपोजर मिला, जिसके कारण उसको ज्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिली, ज्यादा उसको शिक्षा में आ, सही लोगों का साथ मिला। ये किसके साथ अच्छा था? कोठामंगलम सुब्बू के साथ अच्छा था। इन दोनों का कंपैरिजन चल रहा है, बात को समझते चलना हो क्या रहा है। अभी पहले आपको बताया गया कि एक यहां पर ऑफिस बॉय भी काम करता है, ऑफिस बॉय का काम क्या है और ऑफिस बॉय अपने आप को कितना बड़ा तुर्रम खान समझता है। और फिर ऑफिस बॉय के लिए बताया गया ऑफिस बॉय किससे चिढ़ता है, चिढ़ता है भैया कोठामंगलम सुब्बू से। अब जब बोला हमारे राइटर ने कोठामंगलम सुब्बू से, अब कोठामंगलम सुब्बू की बात चल रही है कि भैया वो सेकंड है यहां पर, और अब इन दोनों की तुलना करा रहे हैं ऑफिस बॉय और कोठामंगलम सुब्बू की, कि ये दोनों ही पढ़ने लिखने में बराबर है, लेकिन कोठामंगलम सुब्बू ने शायद ज्यादा कठिनाइयों का सामना किया होगा। और अब बोल रहे हैं कोठामंगलम सुब्बू क्योंकि ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए थे इसलिए इनको ज्यादा समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ा होगा, एक्सपोजर इनको अच्छा मिला होगा, इसीलिए ये अपनी लाइफ में उससे थोड़ा सा ऊपर है। क्या मेरी बात यहां तक समझ में आ रही है? अगर बात समझ में आ रही है, बार बार मेरा रिपीट करना आपके लिए सफल हो रहा है, तो मुझे एक बार आदित्यम शरणम गच्छामि या फिर लाइक करके समझा देंगे, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। He had the ability to look cheerful at all the times even after having had a hand in flop film, है ना। He had the ability to look cheerful. उसके पास क्या एबिलिटी थी? उसके पास एबिलिटी थी वो हमेशा चीयरफुल लगता था। ये बड़ी अच्छी बात है जो तुम्हें भी सीखनी चाहिए। ये जो कोठामंगलम सुब्बू था, भले उसके जीवन में अच्छाइयां चल रही हो, भले उसके जीवन में बाढ़ आई पड़ी हो, भले उसके जीवन में पतझड़ आ रखी हो, भले उसके जीवन में सावन चल रहा हो, बंदा हमेशा मुस्कुराता था। यानी कि हमें क्या सीखना है, भले कितनी समस्याएं आए, हमको बोल राधा राधा, या फिर अगर तुम अल्लाह अल्लाह, वाहे गुरु जी खालसा वाहे गुरु जी फतेह, भैया हंसते रहना है, मुस्कुराते रहना है। समस्याओं की औकात है क्या अपने सामने टिकने की? नहीं है बाबा, नहीं है। तो उसके पास क्या था? He had the ability to look cheerful at all the times even after having had an had a flop film. भले उसकी एक मूवी उसने बनाई थी वो फ्लॉप हो गई थी, तब भी वो चीयरफुल रहता, खुश रहता था, अरे ठीक है बाबा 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 की देन है। He always had work for somebody. उसके पास हमेशा दूसरों के लिए काम होता था। किसकी बात चल रही है? Kothamangalam Subbu. He could never do things on his own. कभी भी अपने आप से चीजें नहीं करता था। बट लेकिन his sense of loyal made loyalty made him identify himself with the principal completely and turned his entire creativity to his principal's advantage, है ना। He was tailor made for films. Tailor made का मतलब क्या होता है? टेलर मेड एक ईडियम है जिसका मतलब होता है परफेक्ट था बाबा, परफेक्ट, जान लगा देंगे। सुनो मेरे बाप, बाप नहीं, थोड़ा वो वाला एक्सेंट आ गया ना, जैसे मुंबई में नहीं बोलते, दादरी में क्या बोलती पब्लिक बाप, इस टाइप का, ठीक है। थोड़ा सा कई सारे टेक्सचर्स आ रहे हैं मेरे अंदर आजकल। कई सारे स्टूडेंट्स में बात करता हूँ, कभी कॉल पर, कभी कैसे, कभी किसी बंगाली से बात करते हो पता चलता है अच्छा बड़े भाई को दादा बोलते हैं। एक बड़ा प्यारा सा बच्चा था, उससे आज मेरी बात हो रही थी, वो कहता है दादा, मैंने कहा दादा तो अच्छा लगा यार, सब भैया बोलते हैं, वो दादा बोल रहा है तो और अच्छा लग रहा है, ठीक है ना, आदित्य दादा, ठीक है ना, दादा में दादा, आदित्य दादा। <laughs> चलो देखो मेरी बात, अब यहां पर मैं मिटा दूंगा और साफ साफ समझाऊंगा। यहां तक तुम समझ गए कि भैया जो फ्लॉप फिल्म भी हो जाती थी तब भी उसका क्या रहता था, भौकाल कायम रहता था, ठीक है ना, वो हमेशा हंसता मुस्कुराता दिखाई देता था। He always had work for somebody, वो हमेशा दूसरों के लिए अपने पास उसके पास काम होता था। He could never do things on his own, उसके खुद के काम नहीं होते थे, वो दूसरों से काम करवाता था। लेकिन जो लॉयल्टी थी उसकी किसके प्रति भैया, एस एस वासन के प्रति। एस एस वासन कौन है भैया? एस एस वासन है भैया बॉस। कहां के बॉस हैं? एस एस वासन है बॉस जेमिनी स्टूडियोज के। कहां के? जेमिनी स्टूडियोज के बॉस कौन है बाबा? जेमिनी स्टूडियोज के बॉस हैं यहां पर एस एस वासन। तो लॉयल था बहुत ज्यादा, अपने जितने भी काम करते थे ये इनको लेकर के करता था, है ना, वो बिल्कुल ध्यान में रख के करता था कि अगर ये यहां पर है तो मैं पूरे के पूरे काम करूं, ठीक है ना, मेरी बात समझ रहे हो तुम लोग। He always had work for somebody, और साथ ही साथ वो इतना लॉयल था, किसके लिए लॉयल था? वो लॉयल था अपने बॉस के लिए, यानी कि एस एस वासन के लिए। इसीलिए वो आइडेंटिफाई हुआ। क्या आइडेंटिफाई हुआ? That is why he was identified. कहां गया भाई आइडेंटिफाई? आइडेंटिफाई हिमसेल्फ। इसी तरीके वो पहचाना जाता था बहुत इंपॉर्टेंट रोल की तरीके, और वो टेलर मेड यानी कि बिल्कुल परफेक्ट माना जाता था फिल्म्स के लिए, है ना, फिल्म के मेकिंग के लिए, फिल्म के प्रोडक्शन के लिए वो परफेक्ट माना जाता था। यहां तक क्लियर है? चलो बच्चे बोल रहे हैं कोई समस्या नहीं भैया, तीन लाइन समझा दो भैया, थर्ड लाइन समझा दो। देखो बेटा मैं तुम्हें ऐसे ही बोल देता हूं, यहां पर तुम कहानी नहीं समझ पाते हो तभी परेशान हो। तो कहानी ये बोल रही है कि पहले हमको बताया गया किसके बारे में, ऑफिस बॉय के बारे में। ऑफिस बॉय चिढ़ता किससे था? कोठा मंगलम सुब्बू से। कोठा मंगलम सुब्बू और इनकी तुलना कराई गई कि कोठा मंगलम सुब्बू भैया ब्राह्मण परिवार से हैं और ये हमेशा हंसते रहते हैं, भले इनकी फिल्म फिल्म फ्लॉप हो गई थी, लेकिन चूंकि ये यहां पर अपने बॉस के लिए हमेशा लॉयल रहते हैं, हमेशा कंपनी के लिए, जेमिनी स्टूडियोज के लिए खड़े रहते हैं, हमेशा जेमिनी स्टूडियोज के लिए सोचते हैं, इसीलिए इनको यहां पर आइडेंटिफाई किया जाता है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन के तौर पर, और साथ ही साथ एक टेलर मेड यानी कि परफेक्ट व्यक्ति के तौर पर जो फिल्म्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो। I think बच्चे बात समझ में आ गई होगी, है ना। लास्ट थ्री लाइन समझ गए ना। Sense of loyalty made him identify, उनकी जो लॉयल्टी है ना किसको लेकर के, एस एस वासन को लेकर के, इससे वो आइडेंटिफाई कर चुके हैं himself with his principal completely and turn his entire creativity. जो भी उनकी क्रिएटिविटी है, जो भी उनके पास सोचने समझने की क्षमता है, जो भी उनकी रचनात्मकता है, उसका पूरा उपयोग करते हैं वो प्रिंसिपल्स एडवांटेज, प्रिंसिपल्स एडवांटेज यानी कि एस एस वासन के एडवांटेज के लिए, बॉस के एडवांटेज के लिए। इसीलिए he was tailor made for films, इसीलिए वो एकदम परफेक्ट है फिल्म्स के लिए। क्या क्लियर है? अगर क्लियर है तो मुझे एक बार आगे बता दो, ठीक है ना। साक्षी सिंह आदित्यम शरणम गच्छामि, Veer Singh is also saying आदित्यम शरणम गच्छामि, श्रुति झा आदित्य दादा की आर्मी, <laughs> थैंक यू यार। चलो भैया इसकी शॉर्ट समरी बनेगी, बिल्कुल बन जाएगी यार, तुम जो बोलोगे वो हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Here was a man who could be inspired when commanded. यहां पर एक ऐसा बंदा है, ये किसकी बात कर रहे हैं? Here was a man, man यानी कि कौन है ये? कोठा मंगलम सुब्बू। यही डिटेल्स तो तुमको समझ में आ जाएंगी तो बस खेल दोगे तुम। यहां पर मैन कौन है? कोठा मंगलम सुब्बू। कौन है ये भाई साहब? कोठा मंगलम सुब्बू की बात हो रही है। Here was a man who could be inspired when commanded. जब इसको बोला जाता है कि कोई काम कर दो, जब इसको कमांड किया जाता है कि भैया कोठा साहब ये काम है, भैया तुरंत इंस्पायर हो जाता है, तुरंत एकदम अपना बेस्ट क्वालिटी लेकर के आ जाता है और अपने बॉस के लिए क्रिएटिविटी अपनी बेस्ट यूज करना शुरू कर देते हैं। The rat fights the tigers. अब सुनो मेरी बात, बहुत प्यारा सा एग्जांपल आ रहा है आपके सामने, हालांकि इसका कोई भी रोल नहीं मिलने वाला है आपको। एक दो क्वेश्चन आए हुए हैं बोर्ड एग्जाम में, हाँ दो बार क्वेश्चन आया हुआ है इससे रिलेटेड। आ जाओ समझते हैं। एक बार की बात है, the rat fights the tigress under water and kills her but takes pity on the cubs and tends them lovingly. I don't know how to do the scene, the producer would say. देखो जैसे ही एक बार ऐसा कोई सीन चल रहा था, कोई मूवी चल रही थी, जिसमें प्रोड्यूसर ने क्या बोला कि यार इस मूवी में पता है क्या होना है, सुब्बू सुनो मेरी बात, सुब्बू, अब ये प्रोड्यूसर बोल रहा है कोठा मंगलम सुब्बू से, सुब्बू यार पता है मेरे को एक ऐसा सीन क्रिएट करना है कि जहां पर एक चूहा एक टाइग्रेस यानी कि चीते से लड़े, चीते का फीमेल वर्जन से लड़े और टाइग्रेस से उसको हरा दे। पानी के अंदर जाए चूहा, पानी के अंदर चीते की और चूहे की लड़ाई और जिसमें चूहा जीत जाए, और उसके बाद जो कब्स हैं, कब्स यानी कि जो बच्चे हैं, किसके, टाइगर के जो बच्चे हैं, उस पे चूहे को दया भी दिखानी है और उनको प्यार भी दिखाना, ओले मेला बउआ हमने तुम्हारे मम्मा को मार दिया, आओ तुमको गला लगा के प्यार कर लें। इतना अजीब सी सिचुएशन है। और जैसे ही प्रोड्यूसर बोलता था कि भैया मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इस, इस, इस ऐसे सीन में क्या करूं, समझ में आ रही ना बात, बात समझ में आ रही कि ऐसे सीन में मैं क्या करूं। And Subbu would come out with four ways to rat pouring affection on its victims offspring. और इतना कहते ही जो सुब्बू है भैया, कोठा मंगलम सुब्बू चला आता है किसके साथ भैया, कम आउट यानी कि आ जाता है सामने, फोर वेज चार ऐसे तरीके लेकर के जिससे रैट जो है, चूहा जो है, पोरिंग, पोरिंग का मतलब है दिखा सकता है, प्रदर्शित कर सकता है, अफेक्शन यानी कि प्यार प्रदर्शित कर सकता है, विक्टिम, विक्टिम कौन है यहां पर, जो मारा गया है, जो मर गया है, जो हार गया है, टाइग्रेस, उसके ऑफस्प्रिंग यानी कि बच्चों के लिए, ऑफस्प्रिंग का मतलब क्या है, बच्चे, चिल्ड्रेन, ऑफस्प्रिंग को क्या बोलते हैं, चिल्ड्रेन बोलते हैं। तो यहां पर सुब्बू चला आएगा चार ऐसे तरीकों के साथ जिससे वो सिद्ध कर सकता है कि यार प्रोड्यूसर साहब ये तरीका कर लो, इससे ऐसे हो जाएगा, इससे ऐसा हो जाएगा। और सुनो तो गुड, प्रोड्यूसर बोलता है ठीक है, but I am not sure it is effective enough. अगर प्रोड्यूसर ने ऐसा बोला कि भैया मैं श्योर नहीं हूं यार, जो तुमने चार तरीके बताए शायद उतने अच्छे ना हो, अगर ऐसा उसने बोला प्रोड्यूसर ने, इन अ मिनट, एक मिनट के अंदर बाबा, एक मिनट चुटकी बजाते के अंदर Subbu would come out with 14 more alternatives. ठीक है ना, सुब्बू भैया 14 और तरीकों के साथ आ जाता है। भैया उसने पहले चार तरीके बताए, फोर वेज बताए कि इस सीन को कैसे किया जा सकता है। कई सारे सीन्स होते हैं ना जिनमें भैया करना होता है। पहले सुब्बू ने बताया चार वेज ये हो सकते हैं कि ऐसे ऐसे कर लो, कि कैसे चूहा उसको प्यार दिखा सकता है उनके जो ऑफ स्प्रिंग्स हैं, ऑफ स्प्रिंग्स यानी कि कब्स, कब्स यानी कि टाइग्रेस के बच्चे को बोलते हैं। एक एक वर्ड पकड़ के चलना बच्चे। और चार वेज अगर प्रोड्यूसर को अच्छे नहीं लगे तो चार के बाद वो चौदह वेज और लेकर के आ जाता है, वो भी कितनी देर के अंदर, एक मिनट के अंदर। यानी कि उसकी जितनी भी क्रिएटिविटी है, जितना भी उसका एक्सपीरियंस है, जितना भी उसकी एबिलिटी है, स्किल्स है, सबकी सब वो उड़ेल देता है आकर के। ऐसा व्यक्ति अगर आपके पास हो फिल्म मेकिंग में तो आपकी तो दुर्राटे काट दोगे ना यार, फिर तो दुर्राटे काट दोगे ना। तो क्या बोल रहे हैं भैया, film making must have been and been and was so easy with a man like Subbu around, and if there and if ever there was a man who gave direction and defection to the Gemini Studios during its golden years, it was Subbu. यहां पर बोल रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति के साथ अगर आप काम कर रहे हो तो क्या आपको लगता है कि आपका भैया फिल्म बनाने का जो एक्सपीरियंस है कितना प्यारा हो जाए, क्योंकि आपके पास एक बंदा है जो हर समय पॉजिटिव माइंडसेट के साथ रहता है, जो हर समय आपको बेस्ट बताने की कोशिश करता है। कौन है ये बंदा? कोठा मंगलम सुब्बू। जब प्रोड्यूसर परेशान होता है, कोठा मंगलम सुब्बू अपनी पूरी ताकत लगा देता है, पूरे अपने दिमाग के घोड़े दौड़ा देता है, क्या बताने के लिए कि भैया अगर यहां पर आप फंसोगे तो मैं हेल्प करूंगा। इसीलिए बोला जा रहा है कि कोठा मंगलम सुब्बू अगर पास है तो कितना ईजी हो जाता होगा, must have been was so easy, कितना इजी होता होगा प्रोड्यूसर के लिए ऐसे आदमी के साथ होते मूवीज को बनाना। और इसी बंदे ने डेफिनेशन दी थी, यानी कि इसी बंदे ने सेट किए थे मानक, इसी बंदे ने जो जेमिनी स्टूडियो उसको जान दी थी कि यार जेमिनी स्टूडियोज हो तो ऐसा हो।
और यही वो बंदा था जो गोल्डन ईयर्स में, कब गोल्डन ईयर्स जब चल रहे थे ना, जब एकदम सुनहरा पल चल रहा था, उस समय सुब्बू ही वो बंदा था जो बैकबोन बनकर के खड़ा था। किसकी बैकबोन बनकर के? जो बैकबोन बनकर के खड़ा हुआ था जेमिनी स्टूडियोज की। अगर यहां तक बात क्लियर है तो मुझे यहां पर बढ़ते हुए लाइक्स की संख्या दिख जानी चाहिए, जिससे मैं जान सकूं कि यार सभी को क्लियर है। और अगर एक बच्चे को भी क्लियर नहीं हो तो यहां पर क्वेश्चन पूछो लगातार, अदरवाइज मुझे कॉमेंट सेक्शन में आदित्यम शरणम गच्छामि, जय हिंद, ये सब दिखना चाहिए। चलिए, कोई समस्या परेशानी नहीं है ना? क्योंकि भैया मैं जान लगा रहा हूं अपनी, बार बार समझा रहा हूं, एक एक वर्ड समझा रहा हूं, कोई भी वोकैबुलरी नहीं छोड़ रहा हूं, एक एक लाइन समझा रहा हूं, उसका क्या क्या मतलब हो सकता है, मैं हर कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है, जस्ट शो मी आप लाइक करके कि भैया हाँ आप लोगों का प्यार और आप लोग सपोर्ट कर रहे हो और आप लोगों को बातें समझ में आ रही हैं, ठीक है ना। चलो, everybody is clear, everybody is clear. देखो यहां पर बच्चे हैं जो एक दूसरे के भाई बहन हैं, घर पे ही एक दूसरे से यहीं पर चैटिंग कर रहे हैं कि भैया हॉटस्पॉट खोल दिया है, कनेक्ट कर लो, ठीक है ना। लाइक्स एक बढ़ गया, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। आदित्य शरणम गच्छामि सिंह, काव्या सिंह, श्रुति झा, वंशिका सैनी, सुपरसोनिक गेमर, और फटाक से कमेंट्स आने चाहिए। नीरज सिंह, दामिनी एवार, अक्षिता सिंह क्रेजी बोल रहे हैं भैया अगर ये स्टूडियो अस्पताल में था तो फिर घोड़े कहां हैं? बेटा अस्तबल में, बेटा पहले के समय में अस्तबल हुआ करता था, है ना। जैसे कि आप बोलो कि जहां पर आज सेतु बना हुआ है ना, क्या बोलते हैं, भारत और श्रीलंका के बीच में सेतु नहीं, राम सेतु, तो वहां पर अब चीजें डेवलपमेंट होती रहती है ना, कुछ ना कुछ अलग थोड़ा सा बदलाव आते रहते हैं। तो वही पहले वो अस्तबल था, लेकिन बाद में उसको सुधार करके सही कर दिया गया। जान लो आज तुम जिस कमरे में पढ़ाई करते हो, जब तुम बड़े हो जाओ क्या पता उस कमरे को किचन बना दिया जाए, थोड़ा बहुत तोड़ फोड़ करके उसमें जाकर के स्लैब लगा दी गई, वहां पर एक दो स्टोव रख दिया गया, खाने पीने का सामान रख दिया, बन गई किचन। ऐसे होता है बच्चे। आगे बढ़ जाते हैं, चलिए। Subbu had a separate identity as a poet. Subbu की अपनी सेपरेट आइडेंटिटी भी थी, वो सिर्फ इतना ही टैलेंटेड नहीं था, और सुनो वो एक पोएट भी था, उसकी पोएट के रूप में सेपरेट आइडेंटिटी थी। And though he was certainly capable of more complex and higher forms, he deliberately chose to address his poetry to the masses. देखो भले सुब्बू अपनी जो पोएट्री थी ना बहुत अच्छी लिख सकता था, बहुत हाई लेवल की पोएट्री लिख सकता था, लेकिन हाई लेवल की पोएट्री दुनिया का हर एक आदमी नहीं समझ पाएगा। इसीलिए वो अपनी पोएट्री को ऐसा लगता था कि भैया मासेस को क्या करे, एड्रेस कर सके, है ना। पोएट्री ऐसी बनाता था जो मासेस को, यानी कि ज्यादातर लोगों को जो संसार में उनको क्या कर सके, अपील कर सके। उसकी पोएट्री का यही होता था मकसद कि मैं ऐसी पोएट्री लिखूंगा, मैं एक ऐसी पोएम लिखूंगा जो ज्यादा से ज्यादा लोगों को क्या करे, टच कर सके और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जाकर के टच करवा सके, ठीक है ना। अपनी बात समझाने की कोशिश करता था। आगे ना समझ में आए कमेंट में बोल देना, क्योंकि ये चैप्टर अगर मैं सरल नहीं कर पाया ना तुम्हारे लिए तो फिर <laughs> मामला गड़बड़ है। लेकिन ऐसा होगा नहीं, जो बच्चा एक बार बैठ गया है ना इस सेशन में, वो पूरा का पूरा पढ़ के जाएगा ना, जब बोलेगा यार चैप्टर तो लप्पू से चैप्टर से टप्पू करके निकाल दिया। आगे आओ। His success in films overshadowed, सुनो मेरी बात, जो उसकी सक्सेस थी ना फिल्म्स में, overshadowed and dwarfed his literary achievements. Dwarfed का मतलब क्या है, बौना बना दिया। उसकी दोनों तरफ अचीवमेंट्स थी, उसकी फिल्म में भी अचीवमेंट है, उसने फिल्म्स में भी झंडे गाड़ रखे हैं, साथ ही साथ उसने पोएम्स में भी झंडे गाड़ रखे हैं, पोएम्स भी अच्छी लिखता था, लेकिन जो उसकी फिल्म्स की सक्सेस है ना वो बहुत ज्यादा बड़ी है, जिसके कारण जो पोएम्स की सक्सेस है ज्यादा दिख नहीं पाती थी। यानी कि चूंकि उसने क्या बोलते हैं, फिल्म मेकिंग में इतना ज्यादा अच्छे काम कर रखे थे कि होता क्या था भैया, जो उसकी अचीवमेंट थी ना फिल्म मेकिंग में ओवर शेडो कर देती थी, यानी कि फिल्म मेकिंग की जो उसकी कैपेबिलिटी थी, जो उसकी कैपेसिटी थी, ओवर शेडो कर देती थी, ड्वार्फ कर देती थी, बौना दिखा देती थी उसकी जो पोएट्री की स्किल्स थी, जो उसकी पोएट्री की नॉलेज थी उसको। मेरी बात समझ में आ रही है? दोनों में ही अच्छा है, लेकिन फिल्म में उसको ज्यादा मिल गई भैया ताकत, फिल्म बनाने में उसको ज्यादा फेम मिल गया, इसलिए अब उसको लोग पोएट के रूप में ज्यादा नहीं जानते हैं, जानते हैं उसको कैसे, उसको जानते हैं लोग as a as a what, as a film producer, as a film maker. आगे बढ़ते हैं। और सो हिज क्रिटिक्स फेल्ट, और उसके जो क्रिटिक्स थे ना वो भी यही सोचते थे यार, ठीक है ना। He composed several truly, truly original story poems in folk refrain. Folk का मतलब है आम जनता के हिसाब से बनाई थी उसने। And diction, diction का मतलब है बेटा बोली, diction का मतलब क्या है, बोली। And also wrote a sprawling novel Thillana Mohambalam with dozens of very deftly etched characters. अब देखो तुमको यहां पर एक एक वर्ड समझाना पड़ेगा, वरना कहोगे आदित्य भैया से पढ़ा और समझ में नहीं आया, ये तो संभव नहीं है। सुनो मेरी बात, यहां तक समझ में आ गया था ना, अब यहां से बढ़ते हैं। ही कंपोज्ड, उसने रचना की several truly original story poems, कई सारी स्टोरी पोएम्स की रचना की, जो कि कैसी हुआ करती थी, फोक रिफ्रेन। रिफ्रेन का मतलब है यानी कि लोगों से रिलेटेड जो फोक है, आम जनता है, उससे रिलेटेड उसने पोएम्स बनाई। एंड डिक्शन, आम जनता की बोली में ही उसने पोएट्रीज बनाई। एंड ऑल्सो रोट, और क्या लिखा, आ स्प्रॉलिंग नॉवेल थिल्लाना मोहम्बलम। क्या है, मोहम्बलम नहीं है, मोहनबल, क्या नाम है, मोहनम्बल, है ना, Thillana Mohanambal with dozens of very deftly, deftly यानी कि बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से एच्ड कैरेक्टर्स, यानी कि उसने यह भी बनाई एक बहुत ही प्यारी सी नॉवल जिसका नाम था थिल्लाना मोहनम्बल, और इसमें बहुत सारे डेफ्टली यानी कि बहुत सूझबूझ के साथ उसने एच किए थे, यानी कि डाले थे, कैरेक्टर पिरोए थे। एक ऐसी उसने क्या बनाई, एक ऐसी भी उसने स्टोरी बनाई जिसका नाम क्या था भैया, थिल्लाना मोहनम्बल, जो कि एक फोक रेफरेंस थी, यानी कि लोगों से रिलेट करती हुई थी, और उसमें उसने जो बोली यूज की थी वो भी लोगों की बोली यूज की थी। अब जैसे कि मैं औरैया का रहने वाला हूं और मेरे लिए कोई कहानी लिखे कि वो घर पर जाता है, वही घर घर पर जावत यहीं, अगर मैं वही घर पर जावत यहीं लिखूंगा तो लोग ज्यादा कनेक्ट कर पाएंगे, इसीलिए उन्होंने क्या किया, फोक रेफरेंस यूज किया, यानी कि जनता की जो भाषा है उसको यूज किया। साथ ही साथ Thillana Mohanambalam with dozens of very deftly etched characters, और उसमें बहुत सारे डजन्स यानी कि दर्जनों उन्होंने कैरेक्टर डाले थे बहुत अच्छे तरीके से पिरो करके, ठीक है ना। डेलिबरेटली का मतलब होता है बेटा जानबूझकर। अमन अहमद पूछ रहा था डेलिबरेटली का मतलब बताओ भैया, डेलिबरेटली यानी कि जानबूझकर, ठीक है ना। जैसे कि मैं डेलिबरेटली तुमको बहुत अच्छा पढ़ा रहा हूं, जानबूझकर, ठीक है ना। He quite successfully recreated the mood and manner of the Devdasis of the early 20th century. जो देवदासीज हुआ करती थी, देवदासीज कौन होती हैं? देवदासीज वो महिलाएं होती हैं जो अपने आप को भगवान के सुपुर्द कर देती हैं और शादी नहीं करती हैं, विवाह नहीं करती हैं, किसी भी तरीके के सेक्सुअल समझ रिलेशनशिप में नहीं जाती हैं, उन्हें हम बोलते हैं देवदासीज, जिन्होंने अपना पूरा शरीर, अपनी पूरी भावना, अपनी पूरी आत्मा भगवान पर न्यौछावर कर दी हो, those were devdasis, right. तो देखो, he quite successfully recreated the mood and manner of the devdasis. जो ट्वेंटियथ सेंचुरीज में देवदासीज होती थी, बिल्कुल वैसा ही उन्होंने मूड क्रिएट कर दिया था और मैनर में उन्होंने बना दिया था अपना थिल्लाना मोहनाम्बल, ठीक है ना। यहां तक सभी को क्लियर है तो एक बार लाइक कर देंगे और मैं बढ़ता हूं आगे। चलो आगे क्या बता रहे हैं, जरा पीला कलर ले लेता हूं मैं, ठीक है जी, चलते रहना आगे, कोई समस्या परेशानी नहीं है ना।
अच्छी बात यह है कि यहां पर जितने शुरुआत में बैठे थे ना 50, एक बार जब 50 बच्चे हो गए तब से हिले नहीं है, 50, 53, 56, 60 ऐसे ही चल रहा है। गुड है, अच्छा है, यही दिखाता है कि आप लोग को वाकई मजा आ रही है, है ना। अदरवाइज बच्चे घट जाते हैं, इसका मतलब मजा नहीं आ रही है। चलो, he was an amazing actor. ओ भाई साहब सुनो, कोठामंगलम सुब्बू के बारे में बहुत कुछ जानना है तुमको। कोठामंगलम सुब्बू सबसे पहले कौन है भैया? एक तो भैया वो फिल्म मेकिंग भी करते हैं, है ना, फिल्म मेकिंग करते हैं। दूसरा बात तुमको क्या पता चला, वो एक पोएट भी हैं। अब तुमको साथ ही साथ ये भी पता चल गया कि ये एक एक्टर भी हैं। ओ भाई साहब क्या क्या है ये आदमी। ऐसे लोगों को क्या बोलते हैं जो बहुमुखी प्रतिभाशाली होते हैं, ऐसे लोगों को हम बोलते हैं वर्सेटाइल। एग्जैक्टली, ऐसे लोग क्या बोलते हैं, वर्सेटाइल बोलते हैं। वर्सेटाइल यानी कि बहुमुखी प्रतिभाशाली। जैसे कि एक एक्टर है मेरी नजर में आयुष्मान खुराना जी। आइए, he was an amazing actor, ये भी एक अमेजिंग एक्टर भी थे। He never aspired to lead roles, वो कभी नहीं चाहते थे, एस्पायर का मतलब वो कभी ऐसा नहीं चाहते थे कि वो लीड रोल करें जाकर के किसी मूवी में, but whatever subsidiary role he played in any of the films he performed better than the supposed main players. लेकिन जिस भी मूवी में, पहली बात तो ये कि वो ज्यादातर ऐसा नहीं चाहते थे कि वो जाकर के मेन कैरेक्टर करें या फिर लीड कैरेक्टर करें जाकर के। वो क्या चाहते थे, वो चाहते थे कि मैं कोई भी रोल कर लूंगा, लेकिन जिस रोल को भी वो करते थे वो इतना अच्छा हो जाता था कि वो जो मेन लीड होता था ना उससे भी अच्छा निकल जाता था। मान लो हीरो है किसी मूवी का शाहरुख खान, और उस मूवी में भैया एक और बंदा है जो लीड कैरेक्टर कर रहा है, मान लो उसमें डाल दो भैया, किसको डाल दें भैया, नवाजुद्दीन सिद्दीकी को डाल दिया। नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने अगर इतना अच्छा रोल प्ले कर दिया ना कि शाहरुख खान का भी जो प्ले था वो घट करके नीचे हो जाता है, तो आप क्या बोलते हो भैया कि नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने भैया दुर्राटे काट दिए, मेन एक्टर से भी ज्यादा अच्छा काम कर दिया, ठीक है ना, वर्सेटाइल, परफेक्ट, वेरी गुड, चलो समझ गए। आगे देखते हैं, he had a genuine love for anyone he came across and his house was a permanent resident for dozens of near and far relations and acquaintances. और सुनो, वो एक जेन्युइन बंदा था, he had a genuine love, उनके मन में सभी के लिए प्यार हुआ करता था, for anyone he came across, जिससे भी वो मिलते थे उनके लिए उनके मन में प्यार होता था कोठामंगलम सुब्बू के मन में। साथ ही साथ उनका जो घर था परमानेंट रेजिडेंट हुआ करता था जाने दर्जनों लोगों का जो उनके जान पहचान के थे और रिलेशंस में थे, मतलब कि उनके दरवाजे सभी के लिए खुले हुआ रहते थे और हमेशा दूसरों क्या करते थे, मदद करते थे, है ना। आगे, it seemed against Subbu's nature to be even conscious that he was feeding and supporting so many of them. ऐसा था, ऐसा लगता था सुब्बू को देखकर कि यार वो सिर्फ अपना भला सोचता होगा, लेकिन भैया असलियत यह थी कि वो दूसरों का भला करते थे, जाने कितनों को फीड करते थे, खाना खिलाते थे, अपने घर पे रखते थे और सपोर्ट करते थे जाने कितने सारे लोगों को। बढ़ जाते हैं आगे, अब थोड़ा रफ्तार बढ़ाएंगे, ठीक है ना। चलो, हरे राम, हेलो बेटा, आगे। Such a charitable and improvident man and yet he had enemies. ऐसा चैरिटेबल आदमी, ऐसा दान करने वाला आदमी, एकदम कर्ण टाइप का आदमी है, इतना इम्प्रोविडेंट जिसकी किसी से भी लड़ाई नहीं हो सकती है, ऐसा बंदा है भाई साहब जो किसी को बुरा भला नहीं कह सकता, तब भी येट यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव जब आता है किसी जगह कॉन्ट्रेक्शन दिखाते हो ना, कॉन्ट्रास्ट, तो येट आता है। He had enemies, तब भी ऐसे आदमी के एनिमीज है। Was it because he seemed so close and intimate with the boss? कहीं ऐसा तो नहीं था क्योंकि बहुत ज्यादा इंटीमेट थे बॉस के, लोग क्या सोचते थे ये बॉस के चमचे हैं इसलिए, है ना।
ठीक है ना। हाँ, डिक्शन का मतलब बेटा जूली उच्चारण भी होता है, लेकिन यहां पर शब्द से मतलब है ना, कोई बोली से मतलब है, है ना। आगे देखते हैं। ऐसा लोगों को लगता था ये पता है इतना ज्यादा पॉपुलर इसलिए क्योंकि बॉस के चमचे हैं, लेकिन और was it his general demeanour that resembled a sycophants, या फिर भैया डेमिन्योर यानी कि appearance, one who does insufficient flattery to gain benefits, या फिर ऐसा माना जाता था कि एक ऐसा बंदा है जो क्या करता है भैया, ऐसा दिखता है लोगों को जो दूसरों की चापलूसी करके आगे बढ़ रहा है, जो दूसरों की चापलूसी करके आगे बढ़ रहा है। साइकोफेंट को क्या बोलते हैं भैया, चापलूसी करता है, फ्लैटरी करते हैं। और his readiness to say nice things about everything, और हर चीज के लिए नाइस बोलते थे, किसी चीज को बुरा नहीं बोलते थे, हर चीज को ये भी अच्छा है वो भी अच्छा है, खराब चीज में भी कोई ना कोई पॉजिटिव चीज बता देते थे। In any case there was this man in the makeup department who would wish the dirtiest thing for Subbu, है ना। डायरेस्ट का मतलब क्या? डायरेस्ट का मतलब है महाहीन प्रकार की भावना, है ना, बहुत ही बुरा बुरा सोचता था कौन, ये जो ऑफिस बॉय है, इतना अच्छे आदमी के लिए भी जो ऑफिस बॉय है कैसा कैसा भावनाएं सोचता है, बिल्कुल खराब, कि भैया उसकी जाके गाड़ी फूक जाए, उसके घर में आग लग जाए, है ना, उसकी बीवी परेशान हो जाए, कुछ भी उल्टा सीधा सोच सकता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं फटाक से। यस, आगे क्या बोल रहे हैं, you saw Subbu always with the boss, तुम हमेशा सुब्बू को किसके साथ देखोगे, बॉस के साथ देखोगे, किसके साथ, बॉस के साथ। But in the attendance roles, हमेशा अटेंडेंस रोल्स यानी कि हमेशा नेतागिरी करते नहीं, एकदम नॉर्मली देखोगे आप। He was grounded under a department called the story department, he was grouped. अब ये भी किसी डिपार्टमेंट के अंतर्गत आते होंगे ना, तो ये जो सुब्बू साहब थे ये किस डिपार्टमेंट में आते थे, ये आते थे डिपार्टमेंट में जिसका नाम हुआ करता था क्या, story department, comprising a lawyer and an assembly of writers, जिसमें कई सारे लॉयर्स हुआ करते थे और कई सारे राइटर्स हुआ करते थे और पोएट्स हुआ करते थे। ये जो सुब्बू साहब थे किस डिपार्टमेंट में आते थे, सुब्बू साहब एक डिपार्टमेंट में आते थे जिसमें कौन कौन हुआ करता था, सुब्बू साहब एक डिपार्टमेंट में आते थे जिसमें कौन कौन हुआ करता था, जिसमें स्टोरी, इस डिपार्टमेंट का नाम क्या था, स्टोरी डिपार्टमेंट, और इसके अंदर पोएट्स थे, राइटर्स थे और एक और बंदा था, एडवोकेट भी था इसमें। The lawyer was also officially known as the legal adviser, जो लॉयर था वो भी लीगल एडवाइजर के नाम से जाना जाता था। But everybody referred to him as the opposite, लेकिन हर कोई उसे इसका अपोजिट समझता था। एन एक्सट्रीमली टैलेंटेड एक्ट्रेस, है ना। अब ऐसा क्यों है भैया, लॉयर का काम क्या होता है, officially known as the legal adviser, legal adviser के नाम से जाना जाता था, लेकिन तब भी क्या था भैया, but everybody referred to him as the opposite, लेकिन हर कोई उसे उसका अपोजिट समझता था। An extremely talented actress who was also extremely temperamental once blew over on the sets. देखो जो अगली क्लास है आपकी वो आठ बजकर के पंद्रह मिनट पर शुरू होगी। कितने बजकर, आठ बजकर के पंद्रह मिनट पर। मेरे पास अभी भी दस मिनट है, तो दस मिनट तक आप क्लास में रहिए, उसके बाद परेशान मत हो, अगली क्लास आठ पंद्रह से पहले शुरू नहीं होगी, ठीक है ना। तब तक आप क्लास में रहिए, मैं आठ पंद्रह पर क्लास खत्म कर दूंगा, परेशान मत हो, ठीक है ना। भाई का वादा है, निभाऊंगा। But everybody refer to him as the opposite. अब देखो ये जो कौन है, ये जो हमारे पास एडवाइजर है ना, legal adviser, an extremely talented actress who was also extremely temperamental, temperamental जिसको जल्दी से गुस्सा आ जाता है, जल्दी से जो अपनी भावनाओं में आ जाए। Once blew over on the sets, blew over यानी कि अपना आपा खो बैठी थी सेट्स पर। वाइल एवरीबॉडी स्टूड स्टंड, जब हर कोई वहां पर स्टंड हो गया था, एकदम शॉक्ड हो गया था। Lawyer quietly switched on the recording equipment, और उस समय लॉयर ने क्या किया, उनकी रिकॉर्डिंग कर ली थी। किसकी, उस लेडी की जो वहां पर एक्ट्रेस थी। When the actress paused for breath, जब वो एक्ट्रेस रुकी ना थोड़ा सांस लेने की, उस समय क्या हुआ, the lawyer said to her, lawyer ने उससे क्या बोला, लॉयर ने उससे बोला वन मिनट प्लीज, आप इधर आइए, और उसके बाद उनको प्ले करके सुना दिया। और उसके बाद हुआ क्या पता है तुम्हें, वो जो रिकॉर्डिंग उसने जब सुनी एक्ट्रेस ने, बेचारी वो डर गई। क्यों डर गई? क्योंकि वो जो बंदी थी ना, her voice again through the sound equipment, she was struck dumb, वो एकदम चुप हो गई। स्ट्रक डम का मतलब क्या, उससे बोली तक ना निकली जाए, एकदम चुप हो गई, परेशान हो गई, ये क्या कर दिया मैंने। A girl from the countryside, जो एक गांव की लड़की थी, she hadn't gone through all the stages of worldly experiences. Worldly experiences का क्या मतलब है, अगर आप किसी ओहदे पर पहुंचते हो तो धीरे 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 करके पहुंचते हो, लेकिन क्योंकि ये सुंदर थी, एक्टिंग अच्छी आती थी, इसलिए तुरंत इतने बड़े ओहदे पर पहुंच गई। इसने वो सारी की सारी चीजें नहीं सीखी, कैसे आपको बात करनी है, किस तरीके से आपको दूसरों से अपने काम निकलवाने, ये सब नहीं जानती थी। इसीलिए generally precedes a position of importance and sophistication that she had found herself, क्या बोला, कैपिटल्टेड, अरे यार कैटापुल्टेड इनटू। एक्चुअली मैं थोड़ा जल्दी करने की कोशिश कर रहा हूं क्योंकि अगली क्लासेस भी हैं, that is why मेरी अब दो शब्द हैं लड़खड़ा रहे हैं, तो उसके लिए मुझे माफ करें। That she had found herself catapulted into, she never quite recovered from the terror she felt that day. और भाई जो उस दिन कैटापुल्टेड इनटू का मतलब देखो, टू मूव सडनली, ये एकदम से ऐसी पोजीशन पर पहुंच गई थी जहां पर उसको नहीं होना चाहिए थी, या फिर एकदम से बड़ा आदमी बन गई थी, तो इसको नहीं पता था कैसे लोगों से बिहेव करना है, कहां पे गुस्सा नहीं दिखाना है, कहां पे डिप्लोमेटिकली काम निकालना है। इसीलिए बंदी जो डर गई थी ना, ये अपना डर कभी खत्म ही नहीं कर पाई, हमेशा उस डर में बनी रही, ठीक है ना। आगे, that was the end of the brief and brilliant acting career. The legal adviser who was also a member of the story department had unwittingly brought about the sad end. अब देखो ये क्या था, सैड एंड था। कैसा एंड था, सैड एंड। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भैया ऑथर क्या है, ऑथर सिंपथाइज कर रहे हैं। किस चीज के लिए ऑथर सिंपथाइज कर रहे हैं, क्योंकि सैड एंड हुआ उनके करियर का, क्योंकि उनका जो करियर था ब्रिलियंट था। आगे देखेंगे, अनविटिंगली का मतलब होता है जानबूझकर ऐसा नहीं किया था लीगल एडवाइजर ने कि वो खत्म कर दे अपना career. While every other member of the department wore a kind of uniform, khadi dhoti with a slightly oversized and clumsily tailored, clumsily का मतलब है अजीब तरीके से tailored white khadi shirt, the legal advisor wrote pant, wrote pants and tie and sometimes a coat that looked like a coat of mail. जहां पर स्टोरी डिपार्टमेंट में सभी के सभी लोग धोती कुर्ता पहनते थे, सफेद कलर का थोड़ा सा ओवरसाइज, वहीं पर ये जो बंदा था सूट पैंट पहन के आता था, और कभी-कभी एक ऐसा सूट पहनता जो मेल की तरीके लगता है, जैसे तुम देखते थे पहले के नाइट्स को, योद्धाओं को जो ऊपर अपने पहन के चलते थे, उसको मेल बोला जा रहा है। आगे, often he looked alone and helpless, कभी-कभी अकेला लगता था और बड़ा हेल्पलेस बेचारा लगता था। A man of cold logic, जिसके पास सिर्फ और सिर्फ लॉजिक्स हैं। A crowd of dreamers, a neutral man in the assembly of Gandhiites and Khadiites, है ना, एक ऐसा मैन जो गांधीआइट्स और खादीआइट्स के बीच में था। किसके बीच में? गांधीआइट्स और खादीआइट्स, यानी कि जो गांधी को मानने वाले थे और खादी को मानने वाले थे, ऐसे लोगों के बीच में था, ठीक है ना। A man of cold logic, यहां पर सबके सब क्रिएटिव लोग थे, है ना, लिखने वाले थे, पोएट्स थे, और ये बंदा क्या था, कोल्ड लॉजिक वाला बंदा था, ठीक है ना। किस किन लोगों के बीच में, जो गांधी जी को मानते थे और खादी को बहुत सपोर्ट किया करते थे। अभी इसके बाद भी ये चैप्टर काफी लंबा है बेटा, जाएगा।
और बाकी का जो चैप्टर है बेटा मैं कल कवर करना पसंद करूंगा, क्योंकि ये जो आज का चैप्टर है पूरा हो नहीं पाएगा केवल आज की क्लास में। तो अब मैं बोलूंगा भैया कि आज डोंट फॉरगेट रेटिंग नहीं, यहां पर लिख दो भैया, कमेंट करना नहीं भूलोगे आप लोग, है ना। मैं सभी से चाहता हूं जिन भी बच्चों ने क्लास को मजे लिए, क्लास उनको अच्छी लगी बेटा कमेंट करेंगे। एंड एट लास्ट आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का कोई भी डाउट नहीं रहने दूंगा बेटा। और जो लोग कहते हैं भैया किस तरीके से आपसे मैं कॉन्टेक्ट कर सकता हूं, तो उसके लिए बेटा आपके पास ये रहेगा, क्या रहेगा उसके लिए आपको मैं बता देता हूं। ये मेरी ईमेल आईडी है, Aditya dot Tiwari as the rate Adda two forty seven dot com, ठीक है ना। ये मेरी आईडी है, इस पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो किसी भी चीज़ से रिलेटेड। अगर आपको कोई कोर्स परचेज करना है, जैसे आप बोलते हो भैया पेपर्स आ गए, तो उसके लिए आपको जाना है भैया अड्डा टू फोर्टी सेवन पर। वहां पर आपको जाकर के दिखेगा पहली साइट, उस पर आप चले जाओगे। ऑल कोर्सेज पर जहां आप जाओगे आपको यहाँ पर कई प्रकार के कोर्सेज दिख जाएंगे जो अड्डा प्रोवाइड करता है, खूब सारे। यहाँ पर अंडर ग्रेड में जाओगे या फिर स्कूल के ट्वेल्व, अगर आपको सीयूईटी प्लस ट्वेल्थ चाहिए तो आप लेना सीयूईटी महा सीयूईटी महापेक, जो कि आपको किसके लिए मिलेगा भैया, ह्यूमैनिटीज के लिए। मैं इतना क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो आपको दिख रहा होता है ना, ये ये जो आपको दिखा रहा है ना ग्यारह हजार, ये ग्यारह हजार का नहीं देना है, बस आपको यहाँ पे पैसे बचाने के लिए यहाँ पर एक कोड लगाना है जो है एस सेवन फोर थ्री। आप जहां इसको अप्लाई करोगे, आपको अप्लाई करते ही फायदा क्या दिख जाएगा, आपको फायदा दिख जाएगा भैया कि ये जो ग्यारह हजार का था वो मात्र आठ हजार सात सौ निन्यानवे में हो गया है मामला। यानी कि आपको क्या मिल गया है, आपको लगभग बीस परसेंट का मिल गया है मुनाफा। जो चीज ग्यारह हजार की थी वो सीधे हो गई आठ हजार कुछ की, यानी कि आपको क्या लगाना है, एस सेवन फोर थ्री। गलती से भी भैया ग्यारह हजार पे मत कर देना, अपने पापा मम्मी के पैसे खराब मत कर देना, ठीक है ना। यहां पे मैं करता हूं पेन ड्रॉप। जिन लोगों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया वो लाइक कर देंगे। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए हम सबने मिलकर धुर्राटे तो काट ही दिए हैं, ठीक है ना। अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगा ना तो प्लीज यार कमेंट में बताना मुझे कि यस भैया सेशन वाज यू नो एकदम खतरनाक वाला, ठीक है। मेहनत करते रहो, पढ़ाई करते रहो। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।